वो चाहत की कसमें झूठे थे वादे, क्या झूठी थी कसमें, जान तमन्ना सच ये कह दे प्यार।
Hello hello hello, welcome to Beats For Biology. जल्दी से आ जाओ सारे लोग, जल्दी से आ जाओ सारे लोग। तो आज हम लोग बात करेंगे मोस्ट एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चंस हो सकते हैं पूरे बायोलॉजी के। आज ये अगर अकॉर्डिंग टू, अगर मैं कहूँ कि इस सेशन का ये आखिरी एकेडमिक सेशन है तो गलत नहीं होगा ये, ओके, क्योंकि इसके बाद कोई पढ़ाई की बातें हम करने वाले नहीं हैं, है ना। और तुम्हें भी आज के बाद अभी पढ़ना है नहीं। और जो सेशन होने वाला है, एक रात में सेशन होगा, रात 9 बजे, वो 30 मिनट्स का सेशन होगा, जिसमें मैं कल के बारे में सारी चीजें उसमें बताऊंगा। कल क्या करना है एग्जाम हॉल में, कैसे क्या चीजें करनी है हमें और किन किन चीजों का ख्याल रखना चाहिए, कल उसकी बात करेंगे। तो आज तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि वो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस क्या-क्या हो सकते हैं। टाइम थोड़ा लग गया, 10 बजे ही आने वाला था, लेकिन जो टॉप 100 बायोलॉजी के अच्छे-अच्छे क्वेश्चंस हैं वो मैं लेकर आया हूं। इससे कई सारे कॉन्सेप्ट बिल्डिंग भी होगा और तुम्हें जिस भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम लगे उसका स्क्रीनशॉट ले लेना, क्योंकि मैं ज्यादा इसमें टाइम दूंगा नहीं। 100 क्वेश्चन है, मैं ट्राई करूंगा इसको कि 1 घंटे से लेकर 70 मिनट तक इसको मैं कंप्लीट कर दूं। ओके, तो कैसा लग रहा है आज? तो आज तुम्हें कैसा लग रहा है? कई लोगों को बहुत ज्यादा एंजाइटी हो रही है, कल मैंने कई बच्चों से बात भी की थी, तो कई लोगों को ज्यादातर एंजाइटी हो रही है। देखो, तुमने पूरी साल तो पढ़ाई करी ही है, कुछ ना कुछ तो पढ़ाई होगा तुमने, बस अपने तरफ से बेस्ट एफर्ट कल लगाना है। कल का दिन तुम्हारा है, जो होगा बस अच्छा होगा। अपने आप पे भरोसा रखना, तुमने जो पढ़ा है उसमें से पेपर आएगा। ओके, तो आज हम लोग ये बात करने वाले हैं टॉप 100 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस ऑफ बायोलॉजी। मैंने अपने अकॉर्डिंग जो टॉप 100 मुझे जो लगे कि हाँ ये क्वेश्चंस आने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम बनती है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के एनालिसिस के अकॉर्डिंग ही मैंने ये बनाया है, जो टॉप 100 क्वेश्चंस अच्छे अच्छे हो सकते हैं। तो थोड़ा फास्ट में हम लोग ये देखेंगे। ओके, किसी भी क्वेश्चन में अगर प्रॉब्लम है, सारा क्वेश्चन NCERT का ही है, तो तुम आराम से NCERT देख सकते हो। मैं रेफरेंस बता दूंगा कौन से चैप्टर का है, तो जो भी पढ़ना है तुम्हें आज शाम 4-5 बजे तक पढ़ लो, फिर रात की नींद तुम अच्छी लेना। वो रात में बात करेंगे हम लोग 9 बजे, 30 मिनट्स की बात करेंगे, उसमें सारा चीज मैं कवर करूंगा, क्या कैसे क्या करना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो आखिरी चीजों में क्या होना चाहिए। ओके, और आगे का नहीं सोचना, जो भी होगा ना अच्छा होगा। ओके, कहते हैं ना कि फ्यूचर में डॉट्स आगे कनेक्ट होती हैं, अभी प्रेजेंट में नहीं पता चलता हमें, ठीक है। चलो भाई, तो 500 बच्चे लाइव देख रहे हैं, लाइक्स भी बढ़ाते चलो, लाइक्स बढ़ती है तो मुझे एनर्जी मिलती है। और कुछ ऐसा लग रहा है, कुछ दिनों से लगता है मेरा ही एग्जाम है, कुछ ऐसी फील आ रही है कि कल मेरा एग्जाम होने वाला है, कल मैं भी जा रहा हूं, ऐसा लग रहा है कुछ।
आगे सारे लोग देखते हैं, राहुल, कनिका, प्रियांशु, सोनिया, मोहम्मद कैफ, सेंसिटिव, राहुल, आरती, रजत, आकांक्षा, समीर, प्रियांशु, धीरज, अभय, नव्या, वंश, निर्मला, अभय, अंशु, वंश, विनय, निशिका। चलो भाई, कई सारे बच्चे आ चुके हैं और अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं ना उनको बुला लो, क्योंकि ये आखिरी सेशन होने वाला है, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया, क्योंकि ऐसे सेशंस फिर होंगे नहीं, क्योंकि कल तो पूरी तरह से तुम्हारा एग्जाम ही है और ऐसा लग रहा है ना कि फेयरवेल तुम्हारा हो, हो रहा है, कुछ ऐसा लग रहा है। हाँ, तो स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सब कुछ सही है ना? नेटवर्क वगैरह कोई लैग वगैरह तो नहीं हो रहा है? साउंड वगैरह भी सही है? एक सेकंड, बस स्टार्ट करने वाला हूं मैं। एक कॉपी और पेन लेकर बैठो तुम, कॉपी और पेन लेकर बैठो, है ना, सोकर वीडियो नहीं देखना, कॉपी और पेन लेकर जल्दी से बैठ जाओ। और क्या करना है तुम्हें, क्वेश्चन नंबर वन टू हंड्रेड तक मैं करवाऊंगा, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन। वन का आंसर ये, टू का आंसर ये, थ्री का आंसर ये, फोर का ये, फाइव का ये। तुम लास्ट में मुझे कैलकुलेट कर कर बताना टोटल हंड्रेड में कितने आ रहे हैं। जितना अगर यहां आएगा ना, जितना इस पेपर में आएगा उससे ट्वेंटी परसेंट ज्यादा आएगा, क्योंकि मैं थोड़ा सा लेवल को ऊपर लेकर चला हूं, तो इससे कॉन्फिडेंस तुम्हारा लूज नहीं होगा। तो मैं बता रहा हूं जितना तुम्हारा आएगा उससे ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा आएगा। ओके, स्टार्ट करें सेशन को। पहला क्वेश्चन तुम्हारे स्क्रीन के सामने ये रहा। Choose the correct option in the given diagram. Choose the correct option in the given diagram. ये जो डायग्राम तुम सामने देख रहे हो, डायग्राम तुम्हारे सामने है, दिख रहा है सबको अच्छे से? हाँ भाई दिख रहा है, चलो भाई बहुत बढ़िया। ये मॉर्फोलॉजी का क्वेश्चन है, morphology of the flowering plant का क्वेश्चन है, तो जल्दी से करो। दिख रहा है ना सब कुछ अच्छे से? हाँ भाई सब कुछ क्लियर है। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, हम्म, सब कुछ अच्छे से दिख रहा है, क्लियर है। चलो पहला क्वेश्चन तुम्हारे स्क्रीन के सामने, एक सेकंड, एक सेकंड। हाँ भाई पहला क्वेश्चन बिल्कुल मोस्ट एक्सपेक्टेड जो है वही क्वेश्चंस करवा रहा हूं। चूज the correct option तुमसे पूछा गया था, करेक्ट ऑप्शन कौन है इसमें? सॉरी सॉरी सॉरी, क्या हो रहा है? हाँ क्वेश्चन नंबर पहला, चूज द करेक्ट ऑप्शन। अगर तुम ये देख रहे होगे तो साफ तौर पे पता चल गया होगा, क्योंकि बीच में है और किसी चीज से कनेक्टेड नहीं है ये, तो क्या मैं बोल सकता हूं इसको फ्री सेंट्रल? तो फ्री सेंट्रल के एग्जाम्पल तुम्हें याद रखने हैं प्राइम रोज। तो एक डायंथस होता है और एक प्राइम रोज होता है, ये दोनों एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ।
Which one of the following is a domain? बस मैं तुम्हें कार्ल वूज को याद कराना चाह रहा हूं, कार्ल वूज को कहीं तुम भूल ना जाओ। Which of the following is a domain? Three domain system जो NCERT में न्यू ऐड हुई है वो लेकर आया हूं। क्या तुम्हें मालूम है bacteria is a type of domain? Bacteria क्या है? डोमेन है। एक डोमेन का नाम है आर्किया, एक डोमेन का नाम है बैक्टीरिया, और एक और जो डोमेन है उसका नाम है यूकैरियोटा, जिसमें प्रोटिस्टा से लेकर एनिमेलिया तक के सारे के सारे आ जाते हैं। तो ये मैंने वहां से क्वेश्चन उठाया है, थ्री डोमेन सिस्टम का जो है, तो याद रखना आंसर क्या जाएगा, बैक्टीरिया। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। Which cytoskeletal structure helps in movement of chromosome? Cytoskeletal structure कई सारे होते हैं, लेकिन मूवमेंट ऑफ क्रोमोसोम में कौन मदद करता है? मूवमेंट ऑफ क्रोमोसोम में कौन मदद करता है? मूवमेंट ऑफ क्रोमोसोम में सेल डिवीजन का क्वेश्चन है, ये सेल डिवीजन का क्वेश्चन है। पिछला था बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का और पहला था मॉर्फोलॉजी का। जल्दी से जल्दी, which cytoskeletal structure helps in movement of chromosome? कुछ याद करो क्रोमोसोम में किसकी वजह से चीजें जाती थी, किसकी वजह से चीजें जाती थी, जल्दी से बताओ। इंटरमीडिएट फिलामेंट का तो जिक्र कभी नहीं करते हम, जब भी होगा तो माइक्रोट्यूबुल्स की वजह से। सेल डिवीजन में तुम्हें याद आ रहा होगा स्पिंडल फाइबर, माइक्रोट्यूबुल्स, काइनेटोकोर्स, वहीं से सारी चीजें ऐड होती हैं। ओके, तुम मुझे कमेंट में ऐसे मत बताओ यार वन टू पता नहीं चलता, ऐसे बताओ ना थ्री का ये, थ्री का टू, ऐसे बताओ ना तो थोड़ा सा फील आता है कि हाँ सही कर रहे हो तुम, नहीं तो पता नहीं चलता पिछले का है या अगले का है, क्योंकि कमेंट में ट्वेंटी थर्टी सेकंड का लैग होता है। ओके, लाइक्स बढ़ती रहनी चाहिए, लाइक्स बढ़ती रहनी चाहिए। अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर, अफीम, रबर और toddy is obtained from plants by, is obtained from plants by. Plant से जो भी चीजें हमें ऑब्टेन हो रही हैं, चाहे वो अफीम हो, वो रबर हो, वो टॉडी हो, is obtained from plants by making injury on plant part, exudation और ब्लीडिंग। NCERT की लाइन है। तो कहते हैं सबसे, जैसे अफीम, रबर और टॉडी मेकिंग इंजरी से भी चीज होती है, उसके बाद एक्सुडेशन से भी, ब्लीडिंग से भी, मतलब बोल सकते हैं ऑल ऑफ द अबव, है ना, ऑल ऑफ द अबव। तो अफीम, रबर और टॉडी हमें मिल सकता है आराम से सभी चीजों से। ये ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स का क्वेश्चन टाइप सा था। Next question number five, which of the following factor can affect the rate of diffusion of gases? Breathing and exchange से क्वेश्चन है, ब्रीदिंग एंड एक्सचेंज से क्वेश्चन है। कितना जल्दी, thickness of the membrane involve in diffusion, ठीक है। सॉल्युबिलिटी गैस का, तो ज्यादातर सॉल्युबिलिटी किसका होता है, CO2 का होता है या O2 का होता है? CO2 का होता है भाई या O2 का? CO2 का सॉल्युबिलिटी ज्यादा है, 20 टू 25 टाइम्स ज्यादा होता है, है ना। तो प्रेशर ऑफ द गैस पे भी तो आंसर क्या चला जाएगा, 4। बस तुम्हें इसलिए पॉइंट कंसीडर करवा रहा हूं कि तीनों पॉइंट ये इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो आंसर क्या चला जाएगा तुम्हारा, ऑल ऑफ दीज। अगले क्वेश्चन की तरफ, Read the following statement, और पूछा गया है तुमसे कितने स्टेटमेंट करेक्ट हैं। अगर गलत जाए तो डायरेक्ट NCERT देख लेना। तुम्हारा अगर लग रहा है गलत जाए स्क्रीनशॉट लेकर NCERT देख लेना कि हाँ ये कॉन्सेप्ट को थोड़ा देख लेना चाहिए। Read the following statements, read the following statements. Cells of tapetum are polyploid, cells of tapetum secrete hormones and enzyme, tapetum is the innermost layer of anther, tapetum helps in formation of embryo sac. क्या तुम्हें लग रहा है तीन स्टेटमेंट सही है? बोलो, तीन स्टेटमेंट सही है। NCERT में देख लेना अगर तुम्हें प्रॉब्लम हो रही है पॉलीप्लॉइडी वगैरह में, तो NCERT ने पूछा है कि टेप्टल के सेल्स कितने होते हैं, वो तो वहां पे पॉलीप्लॉइडी कंडीशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल का क्वेश्चन है। In the fertile human female, एक नॉर्मल केस लेकर चल रहे हैं, approximately on which day of menstrual cycle, कितने दिन का माना गया है? 32 डेज का। तो ओवुलेशन, मैं बस ये निकालने का तुम्हें प्रोसेस बता रहा हूं कि अगर एग्जामिनर थोड़ा सा बाहर जाना चाहे तो तुम कैसे करोगे। कितने दिन का मेंस्ट्रुअल साइकिल है? 32 दिन का मेंस्ट्रुअल साइकिल है। अब बताओ इसको कैसे तुम निकालते हो, कितना मुझे माइनस करना चाहिए, मुझे कितना माइनस करना चाहिए, जल्दी से बताओ कितना माइनस करना चाहिए मुझे। क्या मुझे 14 माइनस करना चाहिए? 14, क्योंकि ओवुलेशन की अगर बात कर रहे हैं तो पोस्ट ओवुलेटरी तो फिक्स होता है ना 14 दिनों का, तो ओवरऑल मुझे कितना आंसर इसमें करना चाहिए, जल्दी से बताओ। आंसर जाएगा डी, डे 18, आंसर जाएगा डे 18 जाएगा इसमें आंसर। ओके, तो 32 दिन का मानकर चलो, और 14 जरूर करना है माइनस, क्योंकि 14 तो फिक्स होता है कि हाँ भाई 14 तो फिक्स रहने वाला है, तो 7 का आंसर क्या चला जाएगा, 3 जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन अगर अच्छा बना तो न्यूमेरिकल में इस टाइप के क्वेश्चन बनेंगे। Next question number 8, a point mutation which involves change of, पहला चेंज ये, फिर ये, फिर ये और फिर ये। डीएनए में ये सब चेंजेस चल रहे हैं, बस तुम्हें नाम ध्यान रखना है। अगर ए टू जी में बदला, सी टू टी में बदला, सी टू जी में बदला, टी टू ए में बदला डीएनए में, तो पॉइंट म्यूटेशन में जो ये सब चेंजेस चल रहे होते हैं इनको क्या बोला जाता है, ट्रांजिशन। क्या बोला जाएगा, ट्रांजिशन। पहला वाला केस ट्रांजिशन का है, दूसरा वाला भी केस ट्रांजिशन का है, ये उलट गया है तो ट्रांसवर्जन, और ये भी क्या है, ट्रांसवर्जन। एटीजीसी जानते होगे ना, तो बस एटीजीसी का रूल तुम जानते होगे, एटीजीसी, तो यहां पे एजीसीटी है, यहां पे बस थोड़ी थोड़ी चीजें हैं, बस तुम्हें ये बताना चाह रहा हूं बस ट्रांसवर्जन किसे बोलते हैं और ट्रांजिशन किसे बोलते हैं। Next question, question number 9, which is not among the ancestry line of mammals, कौन सा नहीं है। अब तुम बोलोगे कि ये कैसे आ गया भाई, ये कैसे आ गया, तो तुम्हें मालूम होना चाहिए 90 में तो 5 क्वेश्चन आएंगे ही बाहर से, आउट ऑफ 90 85 तो रहेंगे NCERT से, तो तुम्हें अभी से ही मैं बस दिला रहा हूं कि हाँ बात मालूम होनी चाहिए कि भाई आंसर क्या जाएगा इसमें, थेकोडॉन्ट। अब ये NCERT में है, अगर तुम क्या करना आज इवोल्यूशन है ना चैप्टर नंबर 7, इवोल्यूशन चैप्टर नंबर सेवन में जब तुम पढ़ोगे ह्यूमन इवोल्यूशन, उसके पहले दो डायग्राम हैं जिसमें लिखा हुआ है इतना माया मिलियन ईयर्स अगो, इतना माया है ना, 60 मिलियन मिलियन ईयर्स अगो। उस पेज में दो डायग्राम हैं, दोनों डायग्राम इंपॉर्टेंट है। मैं तुम्हें दिखा दूं वो दोनों डायग्राम, वो दोनों डायग्राम बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ओके, वो बच्चे छोड़कर चले जाते हैं वो, तो वो तुम्हें कर कर जाना है, वो छोड़ना नहीं है वो दोनों डायग्राम। मैं दोनों डायग्राम तुम्हें एक बार दिखा देता हूं, कम से कम आखिरी पलों में ये कुछ चीजें तुम कर लोगे तो ये अगर क्वेश्चन आते हैं तो छूटेगा नहीं। ये देखो भाई, ये दोनों को तुम्हें छोड़ना नहीं है। पेज नंबर 138 और पेज नंबर 139, ये दोनों पेज को कर कर जाना है तुमको अच्छे से। ओके, चलो next question, question number 10, question number 10, जल्दी से। Example of keystone species, ecology में है की स्टोन स्पेसीज। क्या कंगारू रैट है डेजर्ट में की स्टोन स्पेसीज? जो डेजर्ट को डेजर्ट बनाए रखा है हम उसे ही तो बोलते हैं की स्टोन स्पेसीज। तो ये की स्टोन स्पेसीज हो गया। तुमसे पूछा जाए इंडेमिक स्पेसीज कौन है, तो जो पूरी दुनिया में किसी एक जगह पे मिलता हो उसको क्या बोलते हैं हम? इंडेमिक स्पेसीज उसको बोला जाता है। 10 क्वेश्चन हो चुके हैं आउट ऑफ 10, 10 आउट ऑफ 10 किसके हैं? मयूरी, सतीश किसके हैं भाई? 10 आउट ऑफ 10, 10 आउट ऑफ 10 किसके हैं? बोलो भाई जल्दी से, 10 आउट ऑफ 10 किसके हैं? बहुत बढ़िया, मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया, गजब गजब गजब, बहुत बढ़िया, शानदार। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। लाइक्स बढ़ती रहनी चाहिए, 1500 बच्चे देख रहे हैं लाइव और लाइक्स इतने कम, लाइक्स बढ़ती रहनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, ये NCERT की लाइन है पूरी की पूरी। When a flower can be divided into कितने इक्वल हाफ्स में? 2 इक्वल हाफ्स में। In any radial plane passing through the centre it is said to be. बताओ तुम इसको क्या बुलाओगे? तुम इसको क्या बुलाओगे? एक्टिनोमॉर्फिक बोलोगे, जाइगोमॉर्फिक बोलोगे, एसिमेट्रिक बोलोगे, क्या बोलोगे इससे तुम? जल्दी से बताओ यार। एक्टिनोमॉर्फिक बोलोगे, जाइगोमॉर्फिक बोलोगे, क्या बोलोगे तुम? तो बोलोगे एक्टिनोमॉर्फिक, ठीक है, एक्टिनोमॉर्फिक हो गया, ये आ गया तुम्हारा एक्टिनोमॉर्फिक। एंड फाउंड इन, किसमें बात करेंगे हम? मस्टर्ड में। चलो एग्जांपल एक बार बता दो, मस्टर्ड, धतुरा और चिली। एक बार खुद से एग्जांपल ट्राई करो बोलने का। मस्टर्ड, धतुरा और चिली आने की प्रोबेबिलिटी पूरी बनती है। और जाइगोमॉर्फिक का पी, बीन, कैसिया और गुलमोहर, ये इसके एग्जांपल हैं। और एसिमेट्रिक एग्जांपल है कैना। क्लियर है? बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलो, question number 12, which of the following would appear as the pioneer organism on bare rocks? जो सबसे पहली पहली बार आया, जो सबसे पहली पहली बार आया, कौन आए हैं पहली बार? लाइकेन, लीवरवर्ट्स, मॉशेस और ग्रीन एल्गी।
तो लाइकेन सबसे पहले आते हैं। लाइकेन में भी कौन? क्रस्टोज लाइकेन, उसके बाद फोलियोज लाइकेन। तो तुम तो बस इतने से ही काम चल जाएगा तुम्हारा कि क्रस्टोज लाइकेन दुनिया में पहली बार आए हैं। तुम्हें लग रहा होगा 12 क्वेश्चन जो हुए हैं ना, आने की प्रोबेबिलिटी पूरी है। मैं वही क्वेश्चंस लेकर आया हूं जहां पे लगता है कि हाँ इसकी प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम बन सकती है। अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 13, ये डायग्राम NCERT का, डायग्राम NCERT का आज तक कभी NEET एग्जाम में आया नहीं, आज तक नहीं आया कभी, और इतना इंपॉर्टेंट डायग्राम अभी तक नहीं आया है, तो प्रोबेबिलिटी बनती है। बताओ ये जो बीच वाली चीज है, क्या मुझे इसे सेंट्रल सीध बोलना चाहिए? तो चलो ठीक है भाई, सेंट्रल सीध बोलेंगे, ये दोनों तो मुझे हटा देना है। ओके, कैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है ये भी तुम देखते चलो, ठीक है, कैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है वो देखते चलो। अब बताओ ये जो बी नंबर वाला है, क्या इस चीज को सेंट्रल ब्रिज बोलते हैं? चलो सेंट्रल ब्रिज। अब देखो मुझे आगे देखने का जरूरत है ही नहीं, आंसर क्या आ जाएगा? 1 आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 13 आंसर 1 आ रहा है। क्वेश्चन नंबर 13 आंसर 1 आ रहा है, बहुत बढ़िया। Next question number 14, A stem swells up in the stout axis disease, it is due to, it is due to, जल्दी बताओ। अगर तुम पढ़े होगे अच्छे से ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स और प्लांट ग्रोथ डेवलपमेंट, तो उसका ही क्वेश्चन मिक्सअप में डाला हूं मैं। A stem swells up in a stout axis, जो छोटे छोटे कद के रह जाते हैं जब बीमारी होती है तो क्यों स्वेलिंग हो जाती, खुद से सोचो स्वेलिंग क्यों हो जाएगी? क्योंकि खाना आगे पहुंच नहीं पाया और खाना एक जगह पे इकट्ठा रहा तो इनहिबिशन ऑफ फूड ट्रांसपोर्ट वहां पे हो गया। तो 14 का आंसर क्या चला जाएगा? 3। क्यों? इसलिए स्टेम का क्या हो जाता है? स्वेलिंग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 जल्दी से करो। तुम्हें लग रहा होगा थोड़ा सा अलग टाइप का है, लेकिन तुम कर पाओगे। थोड़ा सा थोड़ा सा सोचो कुछ कुछ, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, घबराने का नहीं है, क्योंकि कुछ कुछ होंगे क्वेश्चन, इसलिए मैंने डाला है कि अभी से तुम्हारा माइंड प्रिपेयर हो जाए कि ये क्या हो गया, NCERT का 100% नहीं है। क्या आंसर सबका 4 आ रहा है? आंसर सबका 4 आ रहा है। जैसे देखो अगर इसकी बात करते हैं तो क्या चला जाएगा आंसर? स्कल चला जाएगा। इसकी बात करते हैं तो रिब्स एंड स्टर्नम में। डाई आर्थ्रोसिस की बात करते हैं तो ये चला जाएगा तुम्हारा नी में। अब बाकी पाइवोट की बात करते हैं तो पाइवोट तो तुम्हें मालूम है ही, पाइवोट मालूम है ही, जो ऊपर वाला पॉइंट है वो क्या हो जाएगा? पाइवोट वाला पॉइंट कंसीडर करेंगे हम उसको। ओके, तो 4 का आंसर क्या चला जाएगा तुम्हारा? एक्स चला जाएगा। तुम इधर से भी एलिमिनेट कर सकते थे, ये तीनों जा रहा था, यही तुम्हें देखना था बस इस क्वेश्चन में। तुम्हें बस एटलस और एक्सिस मालूम थी ना, एटलस और एक्सिस, बस कितने बच्चों ने इसे एलिमिनेशन से कर लिया? ऐसे क्वेश्चन कई बच्चे छोड़ कर आते हैं। बस मानकर चलो कि मुझे कुछ भी नहीं मालूम, देखना इधर मुझे कुछ भी नहीं मालूम है, चलो मुझे कुछ भी नहीं मालूम इस क्वेश्चन में। अब मैं शुरू के ही चीज देखा तो छोड़कर आ गया ना, ऐसा काम नहीं करना है, ठीक है, इसमें ऐसा काम नहीं करना है। देखो मानो मुझे नहीं, ये वाला चीज मैंने नहीं सुना, ये वाला चीज मैंने नहीं सुना, ये नहीं सुना। अब एक बार पाइवोट को देखते हैं। अच्छा पाइवोट तो है भाई पता मुझे, एटलस और एक्सिस वाले पोर्शन में है, ठीक है, एटलस वाले पोर्शन में है। अच्छा एटलांटो एक्सियल, यही तो मिल रहा है, एटलस और एक्सिस। फोर का आंसर एक्स आ रहा है आंसर। इसलिए मैंने ये क्वेश्चन डाला था एग्जाम में तुम्हारा कॉन्फिडेंस बूस्टअप करने के लिए कि तुम घबरा ना जाओ, ठीक है। कई बच्चों ने पाइवोट से ही कर लिया सिर्फ फोर का आंसर एक्स, क्योंकि ये तीनों NCERT में नहीं है मौजूद। ऐसा हो सकता है एग्जाम में कई सारे क्वेश्चंस आए, लेकिन तुम्हें सारे ऑप्शंस एग्जाम में देखने हैं। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ, question number 16, how many parts in the list given below are related to the structure of ovule, sexual reproduction in flowering plant. Ovule के स्ट्रक्चर के साथ जो जुड़ा हो, मैं कुछ चीजें एलिमिनेट कर रहा हूं, शायद तुम भी यही करोगे एलिमिनेट। स्टोमियम, जहां से पॉलन ग्रेन बाहर आते हैं, NCERT में लेबलिंग करवाया था तुम्हें कभी। माइक्रोपाइल, ठीक है, रैफी, चैलेजा, जर्मपोर नहीं आएगा, एम्ब्रियोसैक और न्यूसेलस। क्या सबका आंसर तीन आ रहा है? बस ये टर्म तुम्हें मालूम होने चाहिए कि एक तरफ माइक्रोपाइल है तो एक तरफ चैलेजा होगा, एक तरफ माइक्रोपाइल तो एक तरफ चैलेजल एंड होगा। एंट्री किधर से होती है पॉलन ट्यूब की? माइक्रोपाइल से, जहां पे क्या होता है सिनर्जिड, वहां पे अंडे के साथ फ्यूजन होती है। ओके, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 16 आंसर क्या है भाई? क्वेश्चन नंबर 16 आंसर क्या है? थ्री। लाइक्स बढ़ती रहनी चाहिए। देख लो 1900 बच्चे देख रहे हैं, तुम्हारे लाइक्स बस 1136, ऐसे कैसे चलेगा? Next question number 17, primary spermatocyte differs from spermatogonium. Human reproduction का क्वेश्चन, ह्यूमन रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन है, जल्दी से लगाओ। Human reproduction, question number 17, क्या प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में और स्पर्मेटोगोनियम में क्या डिफरेंस आता है? क्या स्पर्मेटोगोनियम से ही आगे बनी है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट? अब बताओ मुझे जल्दी से, दोनों में किस चीज का डिफरेंस आता है? दोनों में डिफरेंस है साइज एंड वॉल्यूम का। साइज स्पर्मेटोगोनियम का बड़ा है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट का छोटा होता है। बस इसलिए ये क्वेश्चन तो मैं दिया हूं। Size and volume, DNA content दोनों का same, size of chromosome same होता है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम होता है। क्रोमोसोम साइज और वॉल्यूम में दोनों डिफरेंस आते हैं, प्राइमरी और स्पर्मेटोगोनियम। चलो ये अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से करो। What would happen, कुछ कुछ आएंगे टफ क्वेश्चन, ऐसा नहीं है ये कुछ कुछ आएंगे, ठीक है। चलो टफ नहीं है ये, कर पाओगे तुम, टफ नहीं है ये। Question number 18, what would happen if in a gene encoding a polypeptide of 50 amino acids 25th codon is mutated to UAA?
बताओ। अब अगर 25 कोडोन है, ठीक है, is mutated to UAA, आगे का सारा खत्म हो जाएगा, बचा कितना? 24। तो 24 वाले ऑप्शन तुम्हें कौन दिख रहे हैं? A polypeptide of 24 amino acids will be formed. ज्यादा दिमाग लगाने का ही नहीं है। ओके, आंसर क्या हो जाएगा? 18 का 1। अगले क्वेश्चन की तरफ, question number 19, high forelimb and long neck in giraffe are present due to, NCERT की लाइन लेकर आया हूं ये। Question number 19, high forelimb and long neck in giraffe are present due to, किस चीज की बात करते हैं हम यहां पे? नेचुरल सिलेक्शन की बात करते हैं। क्या बात करेंगे भाई? नेचुरल सिलेक्शन की बात करेंगे। Okay, next question, pioneer species of Hydrocerae, बहुत इंपॉर्टेंट। हाइड्रोसेरे में सबसे पहले पहले कौन आएगा? जो मैंने तुम्हें अभी कुछ देर पहले लाइकेन बताया था वो लिथोसेरे का एग्जाम्पल था। हाइड्रोसेरे जहां पे पानी में सक्सेशन हुआ हो पहली बार, उसको बोलते हैं हाइड्रोसेरे। चलो फास्ट, क्या लग रहा है तुम्हें पहली पहली बार कौन आएगा? इसमें आएगा ब्लू ग्रीन एल्गी, सबसे पहली बार आते हैं, ठीक है। क्रस्टोज लाइकेन होता, लेकिन कहां पे? जब वो पूछा जाता लिथोसेरे का, और यहां पे तुमसे क्या पूछा गया? हाइड्रोसेरे पूछा गया। Okay, next question, question number 21, leaves are converted into spines. कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है ये। Leaves are converted into spines for defence in, for defence in, fast fast fast. Leaves are converted into spines for defence in, जल्दी से बताओ किस चीज की बात करेंगे हम लोग? क्या कैक्टस याद आ रहा है तुम्हें? क्या कैक्टस याद आ रहा है? बहुत इंपॉर्टेंट है। पोटैटो, जिंजर, टर्मेरिक, जमीकंद, कोलोकासिया, यह स्टेम वाले में चला जाएगा, ऑर्गन ऑफ पेरेनेशन में चला जाएगा। ओके, और ये तुम्हें बिल्कुल याद दिला दूं, चलो जल्दी से बोल दो, राइजोम के एग्जाम्पल बोल दो। राइजोम के एग्जाम्पल एक एक बच्चा को याद होना चाहिए। राइजोम में potato, ginger, turmeric, potato, ginger, turmeric, sorry rhizome में जिंजर आएगा और टर्मेरिक आएगा और बनाना आएगा, तीन एग्जाम्पल इसके हैं, ठीक है। राइजोम में क्या आएगा? जिंजर, जिंजर और बनाना, ये दोनों तो पॉपुलर है, ये दोनों कम से कम तुम याद रखो कि राइजोम के एग्जाम्पल में आते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, हर एक बच्चे को मालूम होना चाहिए, सैक फंजाई हम किसको बोलते हैं? सैक फंजाई हम किसको बोलते हैं? एस्कोमाइसिटीज को, बेसिडियोमाइसिटीज को, जल्दी से बताओ किसको बोलते हैं हम, किसको बोलते हैं? जल्दी से बताओ भाई। क्या सैक फंजाई एस्कोमाइसिटीज को बोलते हैं? एक बार सबके नाम हो जाए। फाइकोमाइसिटीज को एल्गल फंजाई, बेसिडियोमाइसिटीज को क्लब फंजाई, ड्यूटेरोमाइसिटीज को इम्परफेक्ट फंजाई। क्यों बोला जाता है? क्योंकि उसमें एसेक्सुअल स्टेजेस हैं ही नहीं। कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अच्छा है, घबराने की कोई बात नहीं है ये सब देखकर, ठीक है, तुम कर लोगे। In a diploid cell S phase के बाद पूछा जा रहा है, क्वांटिटी ऑफ डीएनए तुमसे पूछा जा रहा है, 80 ग्राम, 80 पिकोग्राम है, तो बोला गया है after anaphase 2 situation will be in each daughter nucleus, कितना हो जाएगा बोलो? एनाफेज 2 में क्या एनाफेज 2 बना तो 4 सेल बनेंगे, चलो 4 में डिवाइड करो भाई, क्योंकि मियोसिस जब भी होगा कंप्लीट, टोटल कितने सेल बनेंगे? 4 बनेंगे। 80 का बंटवारा कर दो, 20 20 20 और 20। <coughs> सॉरी, जितने भी सेल्स बनेंगे यहाँ पे सारे के सारे हैप्लॉइड बनेंगे। क्या आंसर आ गया? आंसर आ गया, आंसर आ गया 4। बस कुछ नहीं करना ज्यादा। तुम्हें भी मालूम है ना मियोसिस में टोटल नंबर ऑफ सेल्स 4 बनते हैं, 4 बनेंगे, चारों हैप्लॉइड होंगे, बंटवारे कर दो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। Next question 24, autumn colour of leaf is due to the presence of, autumn colour is leaf is due to the presence of. बस ये थोड़ा सा नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, पिछले कई बार रिपीट हुए हैं अलग-अलग स्टेट पीएमटी में, इसलिए मैं इसको यहां पे लेकर आया हूं। ल्यूटीन नाम मालूम होना चाहिए, ल्यूटीन, क्योंकि तुम्हें मालूम है ना पिगमेंट्स का जिक्र बायोमोलिक्यूल्स वाले चैप्टर में है। वाटर सॉल्युबल कौन है? एंथोसियानिन, याद रखना वो एंथोसियानिन वाला। Next question, question number 25, question number 25, complete the following sentence. NCERT के स्टेटमेंट है, इस स्टेटमेंट को कंप्लीट करो। टारसाल्स और कार्पाल्स, तुम यहां पे कंफ्यूज होते थे, टारसाल्स और कार्पाल्स में तुम कंफ्यूज होते थे। क्वेश्चन नंबर 25, क्या आ रहा है सबका आंसर? 4। टारसाल्स का नंबर कितना है? 7 होता है। Number of tarsals are 7, 8 and carpals 7। Number of tarsals का नंबर कितना है? 7। और कार्पाल्स का नंबर कितना होता है? 8 होता है। इसमें बात करेंगे एंकल की और इसमें बात करेंगे रिस्ट की बात करेंगे, ठीक है। पैरों, पैर वाला हो गया टारसाल्स और हाथ वाला हो गया कार्पाल्स। जैसे घड़ी पहनते हैं ना तो रिस्ट वॉच होती है, तो यहां पर अगर हड्डियों की बात करें तो कितना हो जाएगा? यहां पे 8 होता है, पैर में 7 होता है, पैर में 1 कम होगा, ये चीज ध्यान रखना, पैर में 1 कम होगा, ये चीज ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन 25 हो चुके हैं और हमारे पास 75 क्वेश्चन है। मजा आ रहा है, लग रहा है हमें कि हाँ सारा चीज बिल्कुल क्विक में माइंड में रिकैप हो रहा है। लग रहा होगा ना कि सारा चीज जितना भी क्वेश्चन है माइंड में रिकैप होता चला जा रहा है। ये 7 8 वाला हम भूल जाते हैं, ये 7 8 वाला भूल जाते हैं, याद रखना। ऊपर में 8, नीचे में 7, बस इतना कॉन्सेप्ट है और कुछ भी नहीं। Next question number 26, question number 26, how many meiotic divisions are required to form? 400 seed बनाना है हमें, वीट के 400 सीड बनाने हैं। जल्दी से बताओ, फॉर्मूला बताओ भाई, फॉर्मूला क्या आ रहा है? फॉर्मूला क्या आ रहा है बोलो, फॉर्मूला क्या आ रहा है?
फॉर्मूला क्या आ रहा है? ये आ रहा है, बोलो क्या फॉर्मूला आ रहा है ये? कई बच्चे ऐसे फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं, तो देखो जब ऐसे तुम अप्लाई करोगे तो क्या आएगा, तो ये चीज गलत हो जाती है। देखो यहाँ पे क्या क्या है, यहाँ पे 400 और यहाँ पे क्या है 4 हो गया, तो कितना आ जाएगा 100 आ रहा है। कई बच्चे अलग-अलग फॉर्मूले अप्लाई कर देते, कुछ नहीं लगाना ज्यादा, ठीक है, कुछ नहीं लगाना ज्यादा, ये फॉर्मूला लगाना है। जब भी पूछे ना कि कितने मियोटिक डिवीजन चले, और तुम्हें भी मालूम है मियोटिक डिवीजन के क्वेश्चन तुम्हें हमेशा टेस्ट सीरीज में मिलते थे, कुछ नहीं ज्यादा, n plus n by four. N यहां पे पूछा जाएगा कितने बनाने हैं सीड भाई, 400 बनाने हैं ना, तो 400 नंबर रख दो, बस नीचे 4 कैलकुलेट करोगे आ जाएगा आंसर। तो ओवरऑल आंसर यहां पे क्या जाएगा, आंसर क्या जाएगा, आंसर जाएगा 4। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, डायरेक्ट बताओ, कुछ नहीं कैलकुलेशन, कुछ नहीं, डायरेक्ट ट्राई हाइब्रिड। अगर एक्स्ट्रा पूछा ना तो वो ट्राई हाइब्रिड में जाएगा, उससे ज्यादा टेट्रा हाइब्रिड में आज तक क्वेश्चंस नहीं आए हैं। मोनो डाई में ही तो निपट जाती है सारी चीजें, लेकिन बस तुम एक बार ट्राई बता दो। हाँ डायरेक्ट आ रहा है सबका, बस ज्यादा सोचना ही नहीं है। फिनोटिपिक रेशियो तुमसे पूछी जा रही थी, सेल्फिंग करवाना है आराम से, सेल्फिंग कराओगे तो आराम से जो मिलेगा तुम्हें तो nine is to three is to three is to one, clear है। Next question 28, which of the following is not feature of human genome. NCERT में सारी लाइनें हैं ना, उसी में से 4 लाइन निकाल कर लाया हूं, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। जो क्वेश्चन में तुम्हें लगे दिक्कत स्क्रीनशॉट लो और NCERT में देखना। क्वेश्चन नंबर 28, आंसर आ रहा है 2, बिल्कुल गलत है ये। क्रोमोसोम 1 के पास सबसे कम जीन है, गलत बात, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ो, क्वेश्चन नंबर 29, क्वेश्चन नंबर 29, the factor which favours the Hardy Weinberg equilibrium in a population. Hardy Weinberg important है, हार्डी विनबर्ग का इक्वेशन याद कर लेना, एक क्वेश्चन उस पर बनता है, और स्टेबलाइजिंग डायरेक्शनल डिसरप्टिव वाला देख लेना एक बार बस। हाँ भाई जल्दी से हो जाए। 29 number, the factor which favours the Hardy Weinberg equilibrium in a population, जल्दी से बताओ। 29 क्या जाएगा आंसर? रैंडम मेटिंग, ये चीज तुम भूल जाते हो। The factor which favours the Hardy Weinberg equilibrium in a population, तो क्या हो जाएगा? रैंडम मेटिंग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, ये देखो इकोलॉजी का क्वेश्चन है। Cardiac glycosides are produced by which plant? कौन प्लांट प्रोड्यूस करता है कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स? कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स कौन प्रोड्यूस करता है, नाम बताओ जल्दी से। कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स कौन प्रोड्यूस करता है, क्या नाम है? कैलाट्रोपिस। कैलाट्रोपिस जिससे कई सारे जो होते हैं हर्बीवोर एनिमल्स वगैरह वो नहीं खाते, तो कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स प्लांट का प्रोटेक्शन का तरीका है ये, समझ गए? Cardiac glycosides are produced in which plant? Calotropis. Next, the function of sieve tubes are controlled by the nucleus of. Sieve tube गरीब है, किसी अमीर को उसने दोस्त बनाया जिसके पास न्यूक्लियस है, बताओ किसके पास न्यूक्लियस है?
किसके पास न्यूक्लियस हैं? क्या ये कॉम्पेनियन सेल्स के पास न्यूक्लियस हैं? तो कॉम्पेनियन सेल्स के पास न्यूक्लियस यहाँ पे हैं। तो फंक्शन सीव ट्यूब का कौन रेगुलेट करेगा, कौन कंट्रोल करेगा? कॉम्पेनियन सेल्स कंट्रोल करता है। Okay, next question number 32, which of the following annelid is dioecious? Monoecious तो सारी दुनिया को पता है, लेकिन डायोशियस कौन है? डायोशियस कौन है? मैं कुछ हिंट दूं, जिसके पास पैरापोडिया होता है, जो मैरीन एरियाज में देखने को मिलते हैं। तो which of the following annelid is dioecious? जल्दी से, which of the following annelid is dioecious? क्या नेरिस है और बाकी फेरिटीमा और हिरुडिनारिया, ये दोनों के दोनों मोनोएशियस के कैटेगरी में आते हैं। एक बार मोनोएशियस वाला एग्जांपल तुम बोल दो। पाइनस मोनोएशियस है और तुमसे साइकस एक पूछा जाता है, साइकस डायोशियस है, और तुमसे मार्केंसिया पूछा जाता है, मार्केंसिया भी डायोशियस है, और बाकी नेरिस भी डायोशियस हुआ। और नेरिस में क्या प्रेजेंट है? पैरापोडिया। पैरापोडिया का क्या काम है? स्विमिंग में हेल्प करता है ये पैरापोडिया। किसमें हेल्प करेगा? स्विमिंग में हेल्प करेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, ये डायग्राम पहचानो जल्दी से, डायग्राम पहचानो, डायग्राम में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए तुम्हें। NCERT के डायग्राम है सेल डिवीजन के, NCERT के डायग्राम है सेल डिवीजन के, जल्दी से हो जाए एक बार। Identify the phase of mitosis, identify the phase of mitosis, जल्दी से बताओ, फेज समझ में आना चाहिए कौन है। आ रहा है सबको मेटाफेज, एनाफेज और उसके बाद प्रोफेज। ये तो बात समझ में आ गई होगी, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की डिसएम्बली हो रही है, टूट रही है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, तो ये तो बात समझ में आती है। इसमें कैसे पहचाने सर आप? तो इसमें देखो इक्वेटर पे चीज है, आज के बाद कभी भी मेटाफेज आए, मेटाफेज में तुम्हें इक्वेटर देखना है। क्वेश्चन में दिख जाए मेटाफेज, ऑप्शंस में इक्वेटर देखोगे, क्वेश्चन में दिखे इक्वेटर, ऑप्शंस में मेटाफेज देखोगे, इससे तुम्हारा क्वेश्चन निकल जाएगा आराम से। और ये वाला क्या है, पोल पे चला गया, तो इसको क्या बोलेंगे? एनाफेज, मेटाफेज, एनाफेज और प्रोफेज। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अगला question, how many ATP molecules are produced by at SLP, substrate level phosphorylation, after oxidative decarboxylation of pyruvic acid का हो चुका है, during complete oxidation of one glucose molecule, total number of ATP direct तुमसे पूछा गया है, टोटल नंबर ऑफ एटीपी। तो डायरेक्ट याद रखना इसमें दो, डायरेक्ट इसमें दो, मैं पूरे डिटेल में नहीं जाने वाला कैसे क्या हो रहा है, तुम्हें मालूम होगा अगर तो डायरेक्ट। तो ऐसे क्वेश्चन रिपीट कई बार हुए हैं, ऐसे क्वेश्चंस कई बार रिपीट हुए हैं। तो ओवरऑल आंसर क्या जाएगा यहाँ पे, टू एटीपी मॉलिक्यूल। बिल्कुल एग्जैक्ट आता है क्वेश्चन ये, इसमें कोई चेंज नहीं कराई जाती, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35, Two adjoining vertebra articulates at how many joint with each other? Two adjoining vertebra, जल्दी से बताओ। Question number 35, two adjoining vertebra articulates at how many joint with each other? How many joint with each other? तो क्या जाएगा आंसर यहां पे? तीन। तीन जगह पे वहां पे आर्टिकुलेशन इनका चलता रहता है। Next question, mineral that required for growth of pollen tube, जल्दी से बताओ पॉलन ट्यूब के ग्रोथ के लिए कौन से मिनरल की जरूरत पड़ेगी? इसमें एक और चीज बताना चाह रहा हूं, इसलिए क्वेश्चन लाया था तुम्हें। चलो फास्ट, इस क्वेश्चन में मुझे बस एक चीज और बताना है तुम्हें। बोरोन सबको पता है, बोरिक एसिड काम में आता है, लेकिन जब तुमसे पूछे कौन सा वो मिनरल है जो रूट टिप के ग्रोथ में काम आता है, तो क्या लगाओगे आंसर? कैल्शियम। क्या लगाओगे उसमें? कैल्शियम लगाओगे। पूछे फोटोलाइसिस ऑफ वाटर तो मैग्नीज, मैग्नीज, क्लोरीन और कैल्शियम। फोटोलाइसिस ऑफ वाटर में क्या बोलोगे? मन कल का, मैग्नीज, क्लोरीन और कैल्शियम। मैं इस पे 99.9% चैलेंज कर सकता हूं फोटोलाइसिस ऑफ वाटर वाले पे, क्योंकि रिकॉर्ड है ये फोटोलाइसिस ऑफ वाटर का। तो ये तुम्हारा ये हो गया, ठीक है, बहुत बढ़िया। Next question 37, what is not for genetic code? Genetic code के लिए कौन सा ट्रू नहीं है? जेनेटिक कोड के लिए कौन सा ट्रू नहीं है? जल्दी बताओ, जेनेटिक कोड के लिए कौन सा ट्रू नहीं है? Unambiguous, nearly universal, if a nucleotide is deleted और एडेड, होल जेनेटिक रीड डिफरेंटली, बिल्कुल, इसलिए जब भी हटाओ तीन को हटाओ, जब भी जोड़ो तीन को जोड़ो, तो आंसर क्या चला जाएगा? 4। नॉट ट्रू पूछा गया था तुमसे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, ये वाला डेटा तुम भूलते हो, ये वाला डेटा नहीं भूलेगा आज के बाद कोई बच्चा, ये वाला डेटा तुम भूल जाते हो। ऑर्गेनिज्म और उसमें कितने नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स हैं, चैप्टर का नाम molecular basis of inheritance, chapter का नाम मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस। जल्दी से बताओ क्या लग रहा है आंसर? सबका 3 आ रहा है, बहुत बढ़िया। इकोलाई की बात करते हैं तो 4.6 point six into ten to the power six base pair होता है। ह्यूमंस की बात करते हैं तो 6.6 point six into ten to the power nine base pair होता है। और बाकी बैक्टीरियोफेज की बात करते हैं तो आराम से ये 48,502 और इसका आ जाएगा आंसर ए। मतलब एक बार डेटा माइंड में सेट करो, एक बार डेटा माइंड में सेट करो, E coli, human, gamma bacteriophage, बस ये सब चारों याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 आएगा तो बिल्कुल ऐसे ही आएगा, मैच द फॉलोइंग टाइप में ही आएगा। क्वेश्चन नंबर 39, NCERT का एक डिसऑर्डर है क्लास ट्वेल्थ का, ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज का, कि कॉन्स्टिपेशन और उसके बाद क्या बोला गया है तुमसे, एब्डोमिनल पेन, और उसके बाद वहीं पे मस्कुलर क्रैम्प्स आता है, मरोड़े हो रहे होते हैं। Stool with excess of mucus and blood clots are the symptoms of, कौन सी बीमारी का सिम्टम है? अमीबियासिस। एक बार मुझे जल्दी से बता दो कौन सा डिजीज है, वायरल, बैक्टीरियल, प्रोटोजोअन, कौन सा डिजीज है ये? अमीबियासिस प्रोटोजोअन डिजीज है, उससे ये होती है बीमारी अमीबियासिस, अमीबिक डाइसेंट्री भी बोलते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, Best example of helotism is, best example of helotism. Helotism का मतलब मास्टर स्लेव हाइपोथेसिस, मास्टर और नौकर की जो होती है रिलेशनशिप की कहानी वो इसमें है। हेलोटिज्म, मास्टर एंड स्लेव, तो मास्टर और स्लेव की बात, तो स्लेव कौन है इसमें? एल्गी, और मास्टर कौन है यहाँ पे? फंजाई, ठीक है। फंजाई क्योंकि खाना बनाने का ऑर्डर देता है और एल्गी खाना बनाती है, तो आंसर क्या चला जाएगा तुम्हारा? लाइकेन। लाइकेन में जानते हो कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है बिटवीन एल्गी एंड फंजाई होता है, फाइकोबायोंट, ठीक है, वो सब याद है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41, लैटरल रूट्स, ठीक है, लैटरल रूट्स जो निकलेंगे साइड से, secondary tertiary are endogenous in origin because they originates from. कहीं ना कहीं question morpho plus anatomy type का है, जल्दी से। Lateral roots are endogenous in origin, roots होते हैं इंडोजीनस, स्टेम होते हैं एक्सोजीनस। मैं इसमें डेप्थ में नहीं जाने वाला, बस इतना बता दो कहां से ओरिजिनेट होते हैं, तो पेरिसाइकल से ओरिजिनेट होते हैं। वो वाली ऑर्डर याद है ना, एपिडर्मिस, एपिडर्मिस के बाद हाइपोडर्मिस, हाइपोडर्मिस के बाद कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स के बाद इंडोडर्मिस, इंडोडर्मिस के बाद पेरिसाइकल, फिर वैस्कुलर बंडल, और फिर इसके बाद क्या हो जाएगा? पेथ। ये तीनों को मिलाकर क्या बोलते हैं, कोई बच्चा बताएगा? ये तो ऑर्डर हुआ कि चलो ठीक है प्लांट में कुछ इस तरह से ऑर्डर होती है, एग्जाम में आएगा तो डायरेक्ट ये रूट आएगा, रूट के बेसिस पे ही कई सारे क्वेश्चन तुम कर लेते हो। पूछा जाएगा कॉर्टेक्स किसके बीच में, ये भी कर लोगे तुम। लेकिन मुझे बस इतना बताओ कि पेरिसाइकल, वैस्कुलर बंडल और पेथ तीनों को अगर मिला दें तो इस चीज को क्या बोलते हैं? तीनों को मिला दें तो इस चीज को क्या बोलते हैं? अरे नाम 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 क्या हो जाएगा? स्टील, बहुत ही ज्यादा पॉपुलर स्टील, 100% इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ही ज्यादा, हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टील, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 42, क्वेश्चन नंबर 42, कई बच्चे बता रहे हैं भाई, बहुत बढ़िया। In the course of evolution पहली पहली बार ट्रू सिलोम किसमें आया? कहने का मतलब सिलोमेट सबसे पहली बार किसमें आया? In the course of evolution, जल्दी से हो जाए। In the course of evolution true coelom appeared for the first time in, पहली पहली बार क्या एनिलिडा में आया? क्या पहली पहली बार एनिलिडा में आया? तुमसे पूछा जाएगा स्यूडोसिलोम, तो क्या बोलोगे तुम? स्यूडोसिलोम किसमें आया? एस्केलमेंथिस में आया। और बाकी तुम सब में बोलोगे कि हाँ। और यहां से इंटेरोसिलोमेट स्टार्ट हो जाता है, हम लोग आते हैं इंटेरोसिलोमेट वाले ही कैटेगरी में आते हैं। और इसके पहले एनिलिडा, आर्थ्रोपोडा और मलस्का, ये स्कीजोसिलोमेट में आता है, अगर एक्स्ट्रा पूछे तो, ठीक है, अगर एक्स्ट्रा पूछे तो है ये, और ज्यादा नहीं जाना है इसमें।
ये अगर पूछे तो इकाइनोडर्मेटा वाला से लगा देना आगे, इकाइनोडर्मेटा हेमिकॉर्डेटा और इसके बाद कॉर्डेटा, तो ये तो हो गया इंटेरो का। और पहली बार सिलोम किसमें आया? एनालिडा में, तो एनालिडा, आर्थ्रोपोडा और मलस्का में क्या मिलेगा? ये अस्कीजोसिलोमेट मिलेगा। क्लियर है ये चीज? चलो भाई आगे बढ़ो, क्वेश्चन नंबर 43, ribosome may not be found in, ribosome may not be found in, किसमें नहीं मिल सकता है? जल्दी से बताओ। यहाँ पर कई बच्चे सोचते हैं भाई कि राइबोसोम के बारे में उसमें तो न्यूक्लियस नहीं होता है। अरे नहीं, न्यूक्लियस के अलावा गोल्जी बॉडी नहीं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं। अगर ऐसा हुआ तो हो सकता है कि शायद उसमें राइबोसोम भी एब्सेंट हो। कई बच्चों को ये आज बात नहीं पता चली होगी, नहीं नहीं ये बात नहीं है, कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है ये चीज। पिछली बार ही क्वेश्चन आई थी शायद एक या दो साल पहले कि जो आरबीसी होते हैं उसके अंदर में स्पेस काफी ज्यादा होता है क्योंकि उसे ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करना होता है, और वो नहीं चाहता कि कुछ भी नहीं हो मेरे पास, ना न्यूक्लियस हो, ना मेरे पास गोल्जी बॉडी हो, ना मेरे पास एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो, ना मेरे पास राइबोसोम हो, मुझे सिर्फ ऑक्सीजन दे दो, मुझे सिर्फ ऑक्सीजन कैरी करना आता है बस। ठीक है, तो याद रखना ये चीज। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, ये NCERT का तीन चीज है, कई बच्चे इसे पहली बार देख रहे होंगे, मैं तुम्हें बताऊँगा ये चीज कहाँ है, अभी NCERT में बताऊँगा ये चीज कहाँ है ये NCERT में। जल्दी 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 बिल्कुल फास्ट करते चले जाओ, टाइम नहीं है हमारे पास आज, बिल्कुल फास्ट। हाँ, तीन चीजें, horizontal growth of seedling, swelling of the axis, apical hook formation. आज तक नहीं आया क्वेश्चन, कई सारे टेस्ट सीरीज में मैंने ये डाला है क्वेश्चन। अब अब three statement is related to, अब अब three statement is related to, सबका आंसर इथाइलिन आ रहा है। लाइन दिखाऊँगा तुम्हें, लाइन दिखाऊँगा तुम्हें इथाइलिन वाला, ये लाइन इंपॉर्टेंट है NCERT का, अभी तक क्वेश्चन नहीं बना है इस पे NEET में। और पढ़ते हैं यहाँ पे, देखो सिर्फ लाइन तो मैं दिखा दूँ। इथाइलिन की बात करते हैं, है horizontal growth of seedling, swelling of the axis and apical hook formation. सबको दिख रहा है? ये लाइन पेज नंबर 250 में है, क्लास 11th NCERT का है। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखोगे, ठीक है। ये तीनों चीज किससे रिलेटेड है? तो इथाइलिन से रिलेटेड है। कई बच्चे साइटोकाइनिन लगाते हैं जो कि गलत है पूरी तरह से। किससे रिलेटेड है वो? तो इथाइलिन से वो चीज रिलेटेड होता है। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 45, क्वेश्चन नंबर 45, जल्दी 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 फास्ट करो भाई, fast. Which of the which of the under given part of the brain is concerned with olfaction, autonomic responses, regulation of sexual behavior, expression of emotional relations and motivation. किसी एक से तो पहचान लो, इतने सारे दे रखे हैं नाम, किसी एक से पहचान लो कि काम तुम्हारा चल जाएगा। नाम सुना है ना सबने, लिम्बिक सिस्टम, लिम्बिक लोब जाएगा आंसर। क्या जाएगा? लिम्बिक लोब, NCERT का है। और इसमें एक चीज ये भी बता दूँ मैं, हाइपोथैलेमस वाला क्वेश्चन काफी रिपीट होता है, हाइपोथैलेमस का क्वेश्चन काफी रिपीट होता है। टेम्परेचर रेगुलेशन में हाइपोथैलेमस का रोल होता है। जब हमें बुखार लगती है मैसेज यहीं से आता है, टेम्परेचर बढ़ाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46, ट्रैप डोर मैकेनिज्म, ये मैकेनिज्म खास है, NCERT में नहीं है। Trap door mechanism of pollination is a characteristic adaptation for entomophily, मतलब इंसेक्ट से जब पॉलिनेशन हो रही हो, इंसेक्ट से जब पॉलिनेशन हो रही हो तो इसको क्या बोलते हैं? इंसेक्ट पॉलिनेशन को इंटोमोफिली होता है। अभी आएँगे इस पे, इंसेक्ट वाले पे भी आएँगे, पॉलिनेशन कौन कौन से कैटेगरी से होता है। आ रहा है सबका आंसर ए। बस ये फाइकस तुम ध्यान रखना, फाइकस में जो पॉलिनेशन का है ना ट्रैप डोर मैकेनिज्म, ऐसा लगता है ना दरवाजा खुलकर फंस गया, तो ऐसा कुछ पॉलिनेशन इसमें होता है। तो बस ये चीज तुम्हें ध्यान रखना है। और मुझे बताओ, एयर से पॉलिनेशन नाम एनेमोफिली, अगर होगा पॉलिनेशन मानो कि बैट से तो चीरोपटेरोफिली, अगर हो रहा है स्नेक से तो ओफियोफिली, ऐसे कई सारे नाम हैं यहाँ पे। अगर हो रहा है मोलस्का से तो मैलेकोफिली, आ सकता है एग्जाम में। चींटी वाला नाम इंपॉर्टेंट है, चींटी से अगर हो तो मिर्मेकोफिली, चींटी से अगर हो पॉलिनेशन, ये तो कम से कम तुम याद रखो, चींटी से अगर हो तो याद रखना। फॉर्मिक एसिड होता है ना, तो ऐसे याद रख सकते हो मिर्मेकोफिली, मिक है ना, तो चींटी से जब पॉलिनेशन होगा तो इसको क्या बोलते हैं, मिर्मेकोफिली बोला जाता है। Question number 47, to develop a pest resistant plant nematode specific genes were introduced in the host. Biotech का क्वेश्चन, बायोटेक का सवाल है सामने तुम्हारे। To develop a pest resistant plant nematode specific genes were introduced into the host plant by, into the host plant by. आ गया सबका आंसर, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियंस, नाम याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, Agrobacterium tumefaciens. Okay, next question, next question, next question, आ जाओ जल्दी से। In gel electrophoresis at which end of the gel the sample is located, ये वाला भूलते हो तुम, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में हर बार ये ऐसे क्वेश्चन आते हैं। कहां होगा भाई? तो इन द वेल्स में भी होगा और टुवर्ड्स नेगेटिव इलेक्ट्रोड में भी होगा। अभी क्या करना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो तुम, और NCERT में जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का डायग्राम है और उसके जस्ट बगल में जो पैराग्राफ दे रखा है राइट साइड, वो जरूर देखोगे। और नाम जो होता है इसका मत भूलना कभी, इसका नाम मत भूलना कभी नहीं। इथीडियम ब्रोमाइड है ये, क्या है ये? Ethidium bromide. Next question, question number 49, question number 49, मतलब ये तो मालूम होना चाहिए भाई, बच्चे बच्चे को मालूम होना चाहिए ये। Antibody mediated immune response is also called humoral immune response because cell mediated immunity वाला यही है, बोलो सेल मेडिएटेड वाला और एक ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स वाला, दोनों क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। आंसर क्या चला जाएगा, क्यों बोला गया है इसको? क्योंकि देखो ह्यूमरल बोला जा रहा है तो ह्यूमर का मतलब क्या होता है? Body fluid. Human health and disease में NCERT लिखती है ना बहुत सारे ह्यूमर्स, तो ह्यूमर्स की बात करते हैं तो क्या हो जाएगा? Body fluid. तो बॉडी फ्लूइड हमारा कौन है? ब्लड। तो बॉडी फ्लूइड सिर्फ तुम्हें पता है तो ये तो ऑप्शन ऐसे ही एलिमिनेट हो गया ना।
बॉडी फ्लूइड कौन है हमारे पास? ब्लड है। तो ब्लड में बात करें तो एंटीबॉडीज प्रेजेंट है, तो इसलिए नाम यहाँ पे रखा गया। ये बड़ा ही फेवरेट है उनका भाई, मेडिएटेड इम्यूनिटी वाला बहुत ही फेवरेट है। एक तुमसे पूछेंगे वो ग्राफ्ट का रिजेक्शन हो गया, कौन से इम्यूनिटी से जुड़ा हुआ है, तो सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी काम का है। Question number 50, who developed the concept of resource parceling? Resources का बंटवारा कर लो, रिसोर्सेस का बंटवारा कर लो। पेड़ पे अगर रह रहे हो वार्बलर के स्पेसीज, बंटवारा कर लो। वार्बलर तो ट्री के स्पेस, बर्ड के स्पेसीज के नाम थे, और गॉस का तो अलग है कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, कॉर्नेल्स का अलग है एलिगेंट एक्सपेरिमेंट। आंसर क्या है? मैक आर्थर। तो रिसोर्स पार्सनिंग क्यों मैंने ये क्वेश्चन दिया, क्यों मैंने दिया ये क्वेश्चन, तुम्हें भी मालूम है डायरेक्ट गॉस का नाम आ चुका है और उसके बाद रिसोर्स पार्सनिंग में मैक आर्थर का नाम आ सकता है। Next question number 51, in which of the following type of classification all used characters are equally important? जितने भी कैरेक्टर्स लिए जाते हैं सारे के सारे इक्वली इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि वो कंप्यूटर करता है काम। अगर कंप्यूटर कर रहा है, अगर कंप्यूटर कर रहा है तो नाम क्या बोलेंगे? Numerical classification. क्या सबको इक्वल इंपॉर्टेंस मिलता है? एक बार में 100 से ज्यादा कैरेक्टर कंसीडर कर सकते हैं और बाकी कंप्यूटर तो काम कर ही रहा है, नंबर और कोड असाइन करता ही है, ह्यूमन एफर्ट बहुत ही कम है, किसी को स्पेशल वेटेज नहीं मिलती। अगला question, question number 52, what is true for Mammalia? Mammalia वो लाइन डाला हूं जो बहुत ही फेवरेट है नीट वालों का, बहुत ही फेवरेट है। What is true for Mammalia? What is true for Mammalia? Mammalia के बारे में तुम्हें क्या सही लगता है? मैमलिया के बारे में तुम्हें क्या सही लगता है? क्या प्लेटिपस याद आता है? सारे के सारे मैमल्स विविपैरस होते हैं, सिर्फ ऑर्निथोरिंकस को छोड़कर। ऑर्निथोरिंकस का ही नाम क्या है? डक बिल्ड प्लेटिपस, तो ये नाम वही है। ये सिर्फ है ओविपैरस, 10 साल में 5 बार पूछा गया है। प्लेटिपस क्या होता है? ओविपैरस। और बाकी जितने भी मैमल्स हैं, dolphin, cat, dog, elephant, camel, monkey, सारे के सारे विविपैरस हैं। ठीक है, तो प्लेटिपस is oviparous. अगला question, question number 53, when turgidity increases within the two guard cells, the opening of a stomata takes place more easily due to the orientation of microfibrils. तुम्हें भी पता होगा ये वाला क्वेश्चन आया हुआ है माइक्रोफाइब्रिल्स वाला, उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है बस इस क्वेश्चन में। जल्दी बताओ, NCERT में है ये, तुम्हें दिखाया था पिछली class में, पिछले जो sessions मैंने लिए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे, उसमें दिखाया था मैंने। आंसर क्या है? रेडियल। जब भी ओरिएंटेशन होगा तो कैसा ओरिएंटेशन होगा? रेडियल ओरिएंटेशन होगा। जब भी होगा रेडियल ओरिएंटेशन होगा। ट्रांसपोर्ट इन प्लांट का एक बार देख लेना, ये लाइन सेलुलोजिक माइक्रोफाइब्रिल्स वाला देख लेना। Next question number 54, how many disease in the list given below mixing of pure and impure blood? बताओ भाई, mixing of pure and impure blood की जो होती है वो मिक्सिंग देखने को मिलती है।
मिक्सिंग मिक्सिंग मिक्सिंग, जल्दी से बताओ क्या आ रहा है तुम्हारा आंसर। तीन आना चाहिए, किसमें आएगा भाई? मैं हटा दे रहा हूं जो नहीं है, ठीक है, जो नहीं है उसमें हटा दे रहा हूं, बाकी सब में क्या चलती है? मिक्सिंग, चाहे वो पीएफओ हो, PFO patent foramen ovale, patent ductus arteriosus और वीएसडी वेंट्रिकुलर सेप्टम। तुम बोलोगे ऐसे नाम याद रहेंगे क्या? अरे एलिमिनेट तो करने हैं, एलिमिनेट करने हैं। मैंने क्या चीज से किया? एलिमिनेशन मेथड से किया। मायोकार्डियल इंफार्क्शन, हार्ट अटैक, और बाकी आर्थ्रे एथेरोस्क्लेरोसिस, एक होता है आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, ठीक है। तो बाकी यहां पे कितने हैं? तीन है जहां पे क्या चल रही है? मिक्सिंग। तुम सुनते हो ना दिल में छेद हो गया, बस यही सब चीज है। अगला question, question number 55, inner parts of cerebral hemisphere and a group of associated deep structures like amygdala and hippocampus work along with. NCERT की बहुत अच्छी स्टेटमेंट है ये, NCERT की बहुत अच्छी स्टेटमेंट है। फास्ट करो, फास्ट, लाइक ठोकते जाओ, लाइक। तुम्हारा अगर आंसर सही आ गया लाइक ठोको जल्दी से। हाइपोथैलेमस आ रहा है, हाइपोथैलेमस आ रहा है। देखो 4000 बच्चे हैं तो 4000 लाइक्स तो बनता है यार, मिनिमम 4000 लाइक्स तो बनता है। करो तो जल्दी। हो चुके हैं कितने क्वेश्चन? 55 क्वेश्चन हो चुके हैं, 45 और बचे हैं। मजा आ रहा है क्वेश्चन करने में, क्वेश्चन करने में फील आ रही है, लग रहा है हर एक चैप्टर NCERT का माइंड में घूम रहा है। वही तो घूमना चाहिए, कल वही तो स्कैन होगा 2 से 5 बजे के बीच, ठीक है। फिर मिलेंगे रात में हम लोग, क्वेश्चन सॉल्यूशन करेंगे, NCERT के कौन से पेज से कौन सा क्वेश्चन आया, ओके, वो तो करेंगे, Beats For Biology पे करेंगे ही करेंगे। ओके, चैनल पे पहली बार आए हो तो subscribe जरूर करना, क्योंकि कल बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन होने वाला है, समझ गए? चलो भाई, question number 56, choose incorrect statement. Choose incorrect statement, जल्दी से इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज करो, इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज करो जल्दी से। चार स्टेटमेंट हैं, चार में से एक इनकरेक्ट है, चार में से एक इनकरेक्ट है, चूज इनकरेक्ट स्टेटमेंट। क्या आ रहा है सबका आंसर? ये उल्टा दे रखा है, तो vegetative cell in two celled stage has a spindle shaped nucleus, गलत बात, ठीक है। एक होता है वेजिटेटिव सेल, एक होता है जनरेटिव। जनरेटिव की चीज वहां पे लिखी हुई है, वेजिटेटिव का सेल तो बड़ा होगा वहां पे। Next question number 57, first transgenic plant developed was, पहली बार जो ट्रांसजेनिक प्लांट आया था उसका नाम क्या था? जल्दी बताओ। देखो सब बच्चे को मालूम है बीटी कॉटन नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, टोबैको में जाओगे कई लोग। अब बताओ टोबैको में एलिमिनेट तुम्हें करना है, तुम्हारा काम टोबैको से चल जाएगा, लेकिन तुम्हें एलिमिनेट करना है, तुम्हें तुम्हें एलिमिनेट करना है। First transgenic plant developed was, देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं इसे। आंसर सबका आ रहा है वीडीसाइड रेसिस्टेंट, वीड्स रेसिस्टेंट आ रहा है, वीड्स रेसिस्टेंट आ रहा है ना, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं 58, in which type of bioreactor, bioreactor बड़ा बड़ा डिवाइस होता है एक एक हजार लीटर वाला, air bubbles dramatically increase the oxygen transfer area. जल्दी से बताओ क्या लग रहा है तुम्हें, जल्दी से बताओ भाई क्या लग रहा है।
आ रहा है आंसर तुम्हारा, बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है, करते चले जाओ क्वेश्चन फास्ट। दो टाइप होते हैं रिएक्टर्स के, तो तुमसे पूछा गया in which type of bioreactor air bubbles dramatically increase the oxygen transfer area. आ रहा है सबका ये? तो देखो सिंपल सी चीज है, देखो स्ट्रेट तो तुम्हें मालूम है भाई कि ये वाला होता है, यही चलता रहता है, उसमें ऑक्सीजन का कंटेंट बढ़ता चला जाता है, और बाकी ये टाइप है, ये टाइप तुम्हें ध्यान रखना है अगर क्वेश्चन एक्स्ट्रा आ जाए तो। वैसे आएगा नहीं, काम तुम्हारा इतने से चल जाता है, जब भी बार बार क्वेश्चन आया है इतने से ही काम हो गया है, लेकिन मैंने तुम्हें यहां पे दिया और इसलिए पिछले क्वेश्चन में भी तुम्हें यहां पे ये दिया, ठीक है। अभी तुम्हें कंफ्यूज कर दूं तो एग्जाम में तुम आराम से रिलैक्स रहो बस। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन। ये तो मतलब इतना पॉपुलर मैं तुम्हें क्या बताऊं, मतलब एचआईवी आए ना वही ऑप्शन ही जाता है, एचआईवी आए और तुम वही ऑप्शन लगा कर आओगे, कुछ सोचने का है ही नहीं इसमें। HIV starts destroying which of the following after entering the body. HIV आया और किसको उड़ाना स्टार्ट कर देगा, हेल्पर टी सेल्स। एचआईवी का क्वेश्चन आए मतलब 99.9% प्रोबेबिलिटी है आंसर अगर वहां पे हेल्पर टी सेल है तो वही जाएगा। मैंने ये पिछले रिकॉर्ड में यही चीज देखा है, ठीक है। तो हेल्पर टी सेल को उड़ाने लगता है पूरी तरह से। Next question 60, select the statement not true. जब भी आए एग्जाम में क्वेश्चन तो पहले गोला लगाना, नॉट, इनकरेक्ट, करेक्ट, इसमें गोला लगाना पहले, फिर करना, नहीं तो गलत हो जाता है। देखो अगर कोई भी पैरासाइट, पैरासाइट है तो पैरासाइट के बारे में क्या नहीं सही है। देखो पहला चीज तो सही है तुम्हारा, एडहेसिव ऑर्गन होना चाहिए। अरे किसी के अंदर जाओगे तो चिपकोगे तो सही, सकर्स तो होना ही चाहिए। लॉस ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम, अब मानो मेरे अंदर कोई पैरासाइट आया और बिल्कुल पेट वगैरह वो अच्छा लेकर आया, क्या मतलब है, पचा पचाया खाना तो मेरे पेट में उसको मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, कॉम्प्लेक्स लाइफ साइकिल होनी चाहिए, और बाकी किल दी होस्ट इंस्टेंटली नहीं। क्या हमारे बॉडी में कोई पैरासाइट आता है तो अचानक मार देता है? नहीं, अरे ये तो फीचर प्रीडेटर का होता है, लॉइन आता है उड़ा ले जाता है, और ये काम स्लोली स्लोली हौले हौले धीमे धीमे करता है ये, है ना। तो पैरासाइट धीरे धीरे काम करता है, ये धीरे धीरे होस्ट का पूरा फायदा उठाता है, और वही अच्छा पैरासाइट भी है। एक अच्छा पैरासाइट उसी को माना जाता है जो अपने होस्ट को तुरंत किल नहीं करे, धीरे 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 उससे क्या लेता चला जाए, मुनाफा लेता चला जाए, फायदा लेता चला जाए, बेनिफिट लेता चला जाए। अगला क्वेश्चन, हाँ ये करो, यहां पे देखो मोड ऑफ न्यूट्रिशन किसमें ज्यादा है, मैं एनिमेलिया, फंजाई और प्लांटी में क्या क्या है, फिर इसके बाद दो क्वेश्चन और बताता हूं इसी में। हाँ, the major mode of nutrition, the major mode of nutrition of kingdom, kingdom के नाम है एनिमेलिया, फिर किंगडम का नाम है फंजाई, फिर किंगडम का नाम है प्लांटी, रिस्पेक्टिवली क्या है मोड ऑफ न्यूट्रिशन इनके, एनिमलिया पहले क्या करेगा? पहले खाते हैं, फिर क्या करते हैं? पचाते हैं। तो होलोजोइक, एब्जॉर्प्टिव और होलोफाइटिक आ रहा है सबको। Plantae, holophytic, fungi, absorptive. Absorptive का मतलब जनरली मिनरल्स वगैरह एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं, ऐसे काम करेंगे ये, ठीक है। इसमें बस तुम्हें यह बताना चाह रहा हूं, तुमसे पूछा जाए मैक्सिमम न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी कौन से किंगडम में? Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. Monera में गजब की डाइवर्सिटी होती है न्यूट्रिशन में। कहती है NCERT bacterial structure is simple but their behaviour is complex. कौन सी बिहेवियर की बात? न्यूट्रिशनल बिहेवियर की बात चल रही है। ओके, और बाकी तुम्हें सब बात मालूम है। सेकंड पूछा जाए तो पहला न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी में किसका ज्यादा? मोनरा। दूसरा पूछा जाए तो दूसरा में कौन है? Protista. Okay, next question, question next next next, करो करो जल्दी से करो, ये तो तुम्हारा फेवरेट टिश्यू वाला पार्ट है। Tissue tissue tissue, read the following statement and find out the correct statement, and find out the correct statement. चलो भाई जल्दी से लगाओ, बहुत इजी क्वेश्चन है। स्क्वैमस एपिथेलियम की बात तो सुने होंगे, ब्लड वेसल्स में होता है, वहां पे फिर लंग्स में भी होता है, air sacs of lungs NCERT देती है, तो डिफ्यूजन बाउंड्री चल रहा है वहां पर, ठीक है, पहला सही है। क्यूबाइडल और columnar epithelium helps in secretion and absorption, NCERT की जबरदस्त लाइन है ये। PCT DCT. Function of ciliated epithelium is to move particles और म्यूकस। पार्टिकल्स और म्यूकस क्यों लिखा है NCERT ने? पार्टिकल लिखा ओवम के लिए, तो फैलोपियन ट्यूब में भी होता है सिलेटेड एपिथेलियम। और म्यूकस कहां पे लिखा है? म्यूकस लिखा है ट्रैकिया, जो ब्रोंक्योल्स वाला पार्ट होता है वहां पे प्रेजेंट होता है ये। आंसर क्या जाएगा? थ्री। अगला question, which of the following plant root absorb water and mineral from soil through symbiotic association? जल्दी से बताओ ऐसे रिलेशनशिप को क्या बोलते हैं और आंसर क्या जाएगा? जिम्नोस्पर्म है मेंबर, इतना हिंट दे सकता हूं, जिम्नोस्पर्म है मेंबर, तो कौन सा चला जाएगा? पाइनस। क्या ऐसे रिलेशनशिप को माइकोराइजा बोलते हैं? पूरी प्रोबेबिलिटी है भाई इसकी, ये पाइनस, ठीक है। पाइनस में क्या? तो माइकोराइजा क्या करेगा? एब्जॉर्प्शन करेगा। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, question number 64, select the correct statement for reptile. Select the correct statement for reptile. Reptile नाम सुना होगा तुम, रेप्टाइल का फीचर मन में आ रहा होगा। अब इसमें डायरेक्ट सर्कुलेटरी सिस्टम का तुमसे पूछा गया है। करेक्ट स्टेटमेंट क्या है? तो ब्लड की मिक्सिंग होती है, क्योंकि वहां चैम्बर्स की बात करें तो तीन चैम्बर्स होते हैं वहां पे, क्रोकोडाइल में चार और बाकी सब में तीन, तो ब्लड की मिक्सिंग तो होगी ही होगी। नेक्स्ट, हार्मोन्स, नाम क्या है? इरिथ्रोपोएटिन, और एक और नाम रेनिन, एंजाइम वाला अलग है, ये रहा एंजाइम वाला, are secreted by which cells. जल्दी नाम बताओ, अरे नाम नाम नाम, बताओ बताओ बताओ। हम्म, कई बच्चे इसमें कंफ्यूज हो रहे होंगे इसमें, अरे ये भी जक्स्टा, ये भी जक्स्टा, क्या लगाया जाए, ये दोनों तो नहीं होगा। अच्छा जेजी सेल्स, कौन सा सेल है? जेजी सेल। जब भी बात आए ना रेनिन की, रेनिन देखना भाई जेजी सेल से रिलीज होगा, रेनिन का यही काम है जेजी सेल से रिलीज होने का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 66। ये डायग्राम ह्यूमन रिप्रोडक्शन का, ह्यूमन रिप्रोडक्शन का डायग्राम है, जल्दी से बताओ। ह्यूमन रिप्रोडक्शन का डायग्राम है ये, ये कौन सा स्ट्रक्चर है और ये कौन सा स्ट्रक्चर है, और बाकी ये जो बाहर वाली लेयर है और बाकी ये अंदर वाली लेयर है, तो इसके बेसिस पे नाम बताना है, इसके बेसिस पे नाम बताना है। क्या सबका आंसर 4 आ रहा है? 4 आ रहा है सबका आंसर। बताओ क्या इसका नाम मोरूला है? इसका नाम मोरूला है, इसका नाम ब्लास्टोसिस्ट है, और जो बाहर वाली लेयर होती है इसका नाम ट्रोफोब्लास्ट है, और अंदर वाली जो होती है वो है इनर सेल मास। बताओ एम्ब्रियो किससे बनेगा, ट्रोफोब्लास्ट से या इनर सेल मास से? एम्ब्रियो जब भी बनेगा वो इनर सेल मास से बनेगा। Next, which one is not used as a biocontrol agent? Which one is not used as biocontrol agent? Biocontrol agent में कौन यूज नहीं होता है? सबसे पॉपुलर तो ये है, सबसे पॉपुलर तो ये है ट्राइकोडर्मा। अब बोला गया है कौन यूज नहीं होता है, तुम खुद ही कह दोगे भाई हाँ ये साफ तौर पे गलत है, साइनोबैक्टीरिया का यूज होता ही नहीं है बायोकंट्रोल एजेंट पे, ठीक है। तो आंसर क्या चला जाएगा? 4। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68, in a vector which of the following is helpful in selection of transformants? जल्दी से बताओ, बताओ जल्दी से, हमें क्या करना है? हमें क्या करना है? सिलेक्शन करना है। तो ट्रांसफॉर्मेंट्स, रिकॉम्बिनेंट्स, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स पढ़ा होगा तुमने NCERT की, वो सबसे कॉम्प्लेक्स पैराग्राफ जिसमें कई बार लाइनों को पढ़ा लेकिन लाइनों को समझ में नहीं आता है, ठीक है। लेकिन लाइन समझ में अभी भी नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, सिर्फ इतना याद रखो ना, सिलेक्टेबल मार्कर एक ऐसा मार्कर है जिससे चीजों को सिलेक्ट करते हैं। जैसे देखो ना, मैं चीजों को सिलेक्ट कर रहा हूं ना यहाँ पे, ये देखो, ये देखो, तो ये मार्कर का भी काम यही होता है कि अच्छा एक तरफ ट्रांसफॉर्मेंट्स है तो एक तरफ रिकॉम्बिनेंट्स है, ऐसे ये सिलेक्ट कर लेता है, तो इसको बोलते हैं क्या? Selectable marker. 2019 का क्वेश्चन में था भाई, शायद 19 में उड़ीसा में या इसमें था क्वेश्चन आया हुआ है ये। चलो next question, mark the correct statement, LSD, cocaine, opioids और मॉर्फिन। बताओ, ड्रग्स वाले इंपॉर्टेंट है नाम। पूछा गया है कि mark the correct statement, correct statement कौन है? मिल गया, मिल गया, मिल गया, कोकीन, इरिथ्रोजाइलम कोका, कोका, कोका है ना, cocaine is obtained from Erythroxylum coca. Question number 70, select the odd one from the following with respect to ecological relationship. Ecological relationship किसके संबंध नहीं बनते हैं? ऑड तुम्हें क्या मिल रहा है यहां पे? ऑड तुम्हें क्या मिल रहा है यहां पे?
क्या ये मिल रहा है ऑड तुम्हें? बोलो बोलो बोलो, क्या ये ऑड मिल रहा है? बाकी सब कैरेक्टर तुम्हें अलग लग रहे हैं। Barnacles on back of a whale ये बिल्कुल अलग है, तो कोपपॉड्स ऑन मेराइन फिश बिल्कुल अलग है। बंगाल फेमीन और आयरिश फेमीन, ये दोनों क्वेश्चन बाहर से आएंगे तो ये आएगा। अगर बात करें तो फंजाई वाले केस में अगर बाहर से आएगा तो ये आएगा। बताओ जल्दी से, मैंने क्वेश्चन करवाया भी है कुछ दिन पहले भी, बंगाल फेमीन और आयरिश फेमीन। फेमीन का मतलब होता है अकाल, बंगाल में भी अकाल पड़ी थी इसके कारण, तो नाम क्या जाएगा, ये आंसर जाएगा ये हेलमेंथोस्पोरम ऑरिजी चावल में हुआ था, और बाकी फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस है। दोनों नाम बस तुम्हें याद रखना है, अगर बाहर से आते हैं तो आएगा ये। नेक्स्ट, चलो ये बताओ, इसमें दिक्कत नहीं होना चाहिए, इसमें दिक्कत नहीं होना चाहिए। अ रिंग ऑफ, कितने रिंग है भाई? 6 से 8 ब्लाइंड ट्यूबुल्स हैं present at the junction of foregut and midgut के बीच में, फोरगट और मिडगट के बीच में ये चीज प्रेजेंट है, और जिसमें रिंग है 6 से 8 ब्लाइंड ट्यूबुल्स के रिंग यहां पे मौजूद हैं। क्या आंसर आ रहा है सबका? गैस्ट्रिक सिकी, हेपेटिक सिकी एक चीज है, बस तुम्हें ये क्वेश्चन इसलिए लाया हूं। गैस्ट्रिक सिकी, हेपेटिक सिकी दोनों एक चीज होता है, अलग-अलग नहीं होता है। फोरगट और मिडगट के बीच के जंक्शन पे मिलता है गैस्ट्रिक सिकी, और मिडगट और हिंडगट के जंक्शन पे मालपीगियन ट्यूबुल्स मिलते हैं, जिसके नंबर 100 से 150 होते हैं। बहुत बढ़िया, आंसर क्या जाएगा तुम्हारा? 4, ये जाएगा आंसर। अगला question, ETS and oxidative phosphorylation are steps in respiratory process. ETS नाम खूब सुना होगा तुमने, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम और oxidative phosphorylation are steps in respiratory process. मकसद क्या है ईटीएस का? ईटीएस का मकसद क्या है? मकसद क्या है ईटीएस का? क्या मकसद है? To release and utilize the energy stored in NADH2 and FADH2। तुम बार-बार देखते होगे ना, हर जगह NADH2 बनता है, FADH2 बनता है, लेकिन ईटीएस में ही तो आगे निकलवाएंगे इससे। कितना एटीपी तुम रखे हो आगे ही तो पता चलेगा। तुम क्रेब्स साइकिल में भी निकाल रहे हो, सब जगह तुम निकाल रहे हो, लेकिन एटीपी कहां पता चलेगा आगे तुमको? आगे पता चलेगा ईटीएस। नेक्स्ट, चलो इसको मैचिंग मैचिंग खेलो। डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन का क्वेश्चन, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन का क्वेश्चन है, करो जल्दी से। डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन, बस 25 क्वेश्चन और हैं। Find out the correct match from the following. चलो जल्दी करो फास्ट, हम लोग बिल्कुल टाइम से हैं। 1:30 बजे ये सेशन आराम से खत्म हो जाएगा, 20 मिनट और। Find out the correct match from the following, correct match from the following. Answer क्या आ रहा है? टंग मस्कुलर होता है, ventral surface attach base of buccal cavity. अब बताओ, जो वेंट्रल सरफेस होती है, जो नीचे वाली चीज होती है, वो किस चीज से अटैच है? लिंगुअल फ्रेनुलम। फ्रेनुलम कहीं भी वर्ड आ जाए अटैचमेंट समझना। फ्रेनुलम का मतलब क्या होगा? अटैचमेंट होगा हमेशा। अगला क्वेश्चन 75, मैच करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैच करो, नर्वस कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का है। इधर पार्ट ऑफ ब्रेन दे रखा है और इधर दे रखा है फंक्शन। सेरेब्रम, हाइपोथैलेमस, इसके बाद है सेरेबेलम और इसके बाद है मेडुला।
नाम जल्दी से इनके फंक्शन बताओ, मैं ही जल-, जल्दी से इसको मैच कर देता हूं। देखो सेरेब्रम है तो वॉलेंट्री मूवमेंट कर रहा है, ठीक है। हाइपोथैलेमस थर्मोरेगुलेशन कुछ देर पहले बताया था, टेम्परेचर वाला। सेरेबेलम की बात करते हैं तो बॉडी के बैलेंस को मेंटेन करता है, और मेडुला की बात करते हैं तो दिल की धड़कनें हो गई या सांसें हो गई तो ये कंट्रोल करता है। आंसर 4 आना चाहिए सबका। 75 का आंसर 4 आ रहा है, 75 का आंसर 4 आ रहा है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 76, the stem cells which has potency to give rise to all the tissues and organs are formed from। सारी चीजें कहां से बनती हैं, तुमसे कुछ देर पहले पूछा था कि अगर एक बनाना है एम्ब्रियो का सारा का सारा चीज तो कहां से बनेगा वो चीज। The stem cells which have potency to give rise to all the tissues and organs are formed from, कहां से बनेगा वो? इनर सेल मास जो अंदर में है, बाहर वाला तो ट्रोफोब्लास्ट है, जहां से आगे चीज बनती है एमनियन, कोरियन, ये सब चीजें बनती हैं। अगला क्वेश्चन, क्रॉसिंग ओवर अकर्स, ये अच्छा क्वेश्चन है, पूछा गया है कितने स्टेटमेंट, कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं। Choose the correct statement, choose the correct statement, choose the correct statement. Crossing over बोला गया है, चार स्टेटमेंट है। क्रॉसिंग ओवर पैकेटिन तो ध्यान रखना पहले, और रिकॉम्बिनेज एंजाइम का यूज होता है, इतना तुम्हें पता होना चाहिए, ठीक है। बताओ नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच होगा, लेकिन कई बच्चे यहां पे लगा देते हैं नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम ना, जब भी होगा होमोलोगस क्रोमोसोम होगा, होमोलोगस क्रोमोसोम में नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में ही क्रॉसिंग ओवर होता है with the help of recombinase enzyme. और बताओ between two different linkage group ना, सेम लिंकेज ग्रुप होना चाहिए, विद इन ए लिंकेज ग्रुप सही है, बिटवीन नॉन होमोलोगस ना, यही तो गलती करते हो तुम। नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम के बीच में कैसे होगा भाई क्रॉसिंग ओवर? कुत्ते और बिल्ली में कैसे क्रॉसिंग ओवर तुम करवाओगे? हम्म, जब भी होगा तो यहां पे क्या होगा, कुछ इस तरह याद रखो, मैं कुछ एग्जांपल के बेसिस पे तुम्हें बताया बस। From the given below structure identify the zwitterions. Zwitterions, ये क्वेश्चन छोड़ दिया जाता है कि नहीं ये तो आएगा ही नहीं। ज्यूटर आयंस लिखी है NCERT में, ज्यूटर आयंस बताओ, ज्यूटर आयंस कैसे पहचानते हैं ज्यूटर आयन? देखो देखो कैसे पहचानते हैं, यहां पर सिंपल सी कॉन्सेप्ट यहां पे है। देखो एक पॉजिटिव आयन मिलेगा, एक निगेटिव मिलेगा, एक पॉजिटिव मिलेगा, एक निगेटिव मिलेगा। NH3 positive देता है, कार्बोक्सिलिक निगेटिव देता है, ये पॉजिटिव देगा, ये निगेटिव देगा, एसिडिक नेचर का है क्योंकि यहां देखो ये चीज का है ही नहीं, निगेटिव है, यहां पर कुछ बताया ही नहीं है, समझ गए। तो जहां पे आयंस पूरी तरह से टूट चुके हैं वो होती है आइसोइलेक्ट्रॉनिक पॉइंट वगैरह। अब ये सब जानने का कोई मतलब है नहीं, है ना, तुम जानते हो तो ठीक है, नहीं तो बस इतना ध्यान रखना पॉजिटिव निगेटिव तुम देख लेना। आंसर आ रहा है सबका 4, ओके, सिंपल सा चीज है। आगे बढ़ो, क्वेश्चन नंबर 79, इंटर स्पेसिफिक, क्या अलग-अलग स्पेसीज हैं? हाँ इंटर स्पेसिफिक है, इंट्रा स्पेसिफिक होता तो सेम स्पेसीज में ही होता। बोला जा रहा है तुमसे इंटर स्पेसिफिक बोला जा रहा है। आंसर क्या आ रहा है? हॉर्स और डंकी, हॉर्स और डंकी का करवाते हैं ना क्रॉस। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 80, Question number 80, Connell's elegant field experiment आया था अभी ऑप्शन में, Connell, Connell's elegant field experiment was performed on sea coast of which country? बस ये कंट्री तुम्हें मालूम होनी चाहिए, क्योंकि गैलापागोस आइलैंड तो तुम्हें पता है भाई, गैलापागोस तो पता है कि गैलापागोस तो नहीं होगा भाई, वहां तो गोट वाला रिसर्च था, गॉस ने किया था, वो तो नहीं हो सकता। फोटोजेनिक मेमोरी डेवलप होती है NCERT पढ़ने से, ठीक है, पता तुम्हें चलता है कौन सी चीज राइट में कौन सी चीज लेफ्ट में, तुम्हें इतना भी पता चलता है अच्छा इस पेज में अगर बात करेंगे तो मैकआर्थर है तो इस पेज में गॉस भी है, तो ये वाला था, यहां से खत्म हुआ था, कहानी कुछ ऐसे चल रही थी, गोट वाली कहानी चल रही थी, तो गोट की ब्राउजिंग कैपेसिटी उतनी अच्छी, उसके पहले एबिंगटन टोर्टोइज रहता था, उससे ज्यादा कैपेसिटी हो गई थी। मतलब तुमने NCERT पढ़ा है ना, तो कहानी पढ़ा है तुमने, है ना, अच्छे से। Next question number 81, which of the following occupy sixth position in ranking of obligate categories? बताओ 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 जल्दी से बताओ। थोड़ा सा क्वेश्चन को ट्विस्ट किया है, बस थोड़ा सा क्वेश्चन को ट्विस्ट किया है। सिक्स्थ पोजीशन ऑब्लिगेट तुम्हें बताना है, क्योंकि सात के सात टोटल बहुत इंपॉर्टेंट टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज हैं। तो which of the following occupy sixth position in the ranking of obligate categories? In the ranking of obligate categories. Fast fast fast, दिमाग नहीं लगाने का ज्यादा। Kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. एक दो तीन चार पांच छह सात, छह नंबर पे जीनस, जीनस है मैंगीफेरा, आंसर ए। थोड़ा सा दिमाग घुमा होगा कि हाँ अच्छा क्वेश्चन है, है ना, अच्छा क्वेश्चन है। तो ऑब्लिगेट कैटेगरीज की बात चल रही है तो आंसर क्या जाएगा, ए जाएगा आंसर। अगला सवाल question number 81, the cell theory states that. Cell theory से तो पिछली बार इतना सिंपल सा क्वेश्चन आया कि ओमनी सेल्ला इज सोल्ला किसने दिया था। हाँ, the cell theory states that, the cell theory states that. Cell theory से क्या पता चलता है भाई, सेल थियोरी से क्या पता चलता है? All living organisms are composed of cells and their products and products of the cells. Cell theory पूछा जाएगा मॉडिफाई किसने किया, तो वर्चो ने मॉडिफाई किया 1855 में। दिया किसने था, तो स्लीडन एंड स्वान ने। स्लीडन और स्वान बोटेनिस्ट जूलॉजिस्ट में कंफ्यूज मत होना, कंफ्यूज मत होना। एक तो स्लीडन है और एक क्या आ जाएगा, स्वान। स्वान मतलब हंस होता है ना वैसे, स्वान, ये वाला स्वान, ये वाला हंस, तो ये जूलॉजी में मतलब एनिमल है ना, तो ये जूलॉजिस्ट हो गए और ये हो गया क्या, बोटेनिस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोएंजाइम्स, ये तो मतलब पॉपुलर है। कोएंजाइम्स, को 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 coenzymes are organic compounds which associated with apoenzyme transiently, मतलब टाइटली नहीं, यूजुअली ड्यूरिंग। ट्रांजिएंटली का मतलब कुछ पल के लिए, हम्म, आ रहा है सबका? The course of catalysis के वक्त में इनका इस्तेमाल होता है। कब यूज होगा इनका? कैटालिसिस के वक्त में इनका इस्तेमाल होता है। अगला सवाल, question number 84, how many animal in the list given below which is ammonotelic in nature? मैं ये बताऊंगा नहीं, क्योंकि अमोनोटेलिक, यूरियोटेलिक और यूरिकोटेलिक का तुम NCERT में पढ़ोगे अभी जाकर, अभी पढ़ोगे तुम जाकर ये अमोनो, यूरियो और यूरिको, ये तुम्हारा होमवर्क रहा अभी, ये पक्का करना है, पक्का। अमोनो कौन, यूरियो कौन और यूरिको कौन। इसमें बस मैं इतना बता दे रहा हूं कि इसमें जाएगा 2, अब तुम्हें बताना है वो 2 कौन सा जाएगा। NCERT नहीं पढ़ोगे क्वेश्चन गलत चला जाएगा तुम्हारा, क्योंकि एग्जाम्पल्स आएंगे तो NCERT से आएंगे एग्जाम्पल। तो क्या जाएगा आंसर इसमें? सिंपल सा 2। अगला question, question number 85, question number 85, the inner ear also contains a complex system located above the cochlea, ठीक है, कॉल्ड वेस्टिबुलर एपरेटस बोलते हैं। It is influenced by a and helps us in, select the option which correctly fills A and B. A और बी पता लगाओ कौन है, ए और बी पता लगाओ कौन है, जल्दी से पता लगाओ। पता लग गया? हाँ पता लग गया ना। जिम्नास्टिक वाला क्वेश्चन आता है भाई, जिम्नास्टिक वाला क्वेश्चन जो है यहां से आता है, पता होगा तुम्हें, जिम्नास्टिक का क्वेश्चन आता है, बस इतना बता दो तुम, बताओ बताओ बताओ। आंसर 2 आ रहा है, ग्रेविटी एंड मूवमेंट, क्योंकि जिम्नास्टिक वाला तुम देखा होगा क्वेश्चन, और वहां पे आता है बॉडी बैलेंस, इंपॉर्टेंट है ये चीज। तो मैं एक बार लाइन फिर से पढ़ता हूं, the inner ear also contains a complex system जिसको वेस्टिबुलर एपरेटस बोलते हैं। It is influenced by a gravity and movements and helps in, क्या बोला जाएगा, बॉडी बैलेंस। जब इतनी बात होगी तो छोटी सी बात मैं बताना चाहता हूं बस अल्फोंसो कॉटी के बारे में। अल्फोंसो कॉटी इटालियन एनाटॉमिस्ट थे, क्योंकि अर्नेस्ट मेयर से क्वेश्चन आ चुका है। मैं बस थोड़े से साइंटिस्ट को रिपीट कर रहा हूं। जी एन रामचंद्रन भी आ चुका है, प्रोटीन का जो कॉलेजन स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। एक बार मैं पांचों साइंटिस्ट के नाम रिपीट कर दे रहा हूं जो इलेवेंथ वाले हैं, इलेवेंथ वाले क्योंकि इंपॉर्टेंट हैं। अर्नेस्ट मेयर की बात आएगी तो अर्नेस्ट मेयर केम्पटन, केम्पटन जर्मनी में पैदा हुए, इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट थे वो। तीसरी चीज currently accepted definition of biological species, और जो चौथी चीज आती है वो आती है Darwin of the twenty century. ये चार पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट है। अगले में चलें, अगले में anatomy of seed plants, Catherine Esau याद आ रहा होगा तुम्हें, केम, ये यूक्रेन की रहने वाली, और उसके अलावा एनाटॉमी ऑफ सीड प्लांट्स उन्होंने लिखा था, और कर्ली टॉप वायरस जो डिजीजेस होती हैं वो फ्लोएम के थ्रू फैलती हैं, ये कहानी कैथरीन इशाओ के बारे में। जी एन रामचंद्रन के बारे में बस इतनी line, collagen structure of protein के बारे में जो भी कंफर्मेशन, कंफर्मेटरी स्ट्रक्चर है वो जी एन रामचंद्रन ने दिया था। नेक्स्ट अगर आओ आगे, प्लांट फिजियोलॉजी में तो उतना इंपॉर्टेंट है नहीं क्योंकि उसके बारे में तुम पढ़ते भी हो चैप्टर में पूरी तरह से। आखिरी है Alfonso Corti. Alfonso Corti Italian anatomist थे, जिंदगी की शुरुआत कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम ऑफ रेप्टाइल्स पे की, उसके बाद मैमलियन ऑडिटरी सिस्टम पे आए। अल्फोंसो कॉर्टी, नाम ऑर्गन ऑफ कॉर्टी याद आ रहा होगा तुम्हें, कॉक्लिया के पास जो नर्व इंपल्सेस को साउंड वाइब्रेशंस में साउंड वाइब्रेशंस को नर्व इंपल्सेस में कन्वर्ट कर दे, याद आ रहा होगा। बहुत बढ़िया। अगला सवाल 86, 86 इनकरेक्ट मैच तुमसे पूछा गया है, इनकरेक्ट सब आ चुके हैं पॉइंट, जितने भी पॉइंट है आ चुके हैं एग्जाम में। बोलो जल्दी से, जल्दी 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 से। Which one of the following is incorrect match? Myometrium, endometrium, perimetrium, uterus. Myo है, बहुत बढ़िया स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन करवाता है, साथ में मदद करता है ऑक्सीटोसिन, ठीक है, बर्थ हार्मोन बोलते हैं ऑक्सीटोसिन को, और मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन। इंडोमेट्रियम ठीक है, मेंस्ट्रुअल साइकिल में जाता है। पेरीमाइट्रियम ठीक है, सेरोसा, बाहर वाली लेयर को सेरोसा, उसके बाद मस्कुलरिस, उसके बाद सब म्यूकोसा, उसके बाद म्यूकोसा, ठीक है। यूट्रस की बात करते हैं तो बर्थ कैनाल बिल्कुल गलत, यूट्रस बर्थ कैनाल नहीं होता। बर्थ कैनाल में कौन चीज आती है? सर्वाइकल कैनाल प्लस वेजाइना, ये आता है बर्थ कैनाल में, क्योंकि बच्चा तो वैसे ही आता है ना बाहर की ओर, बस तो ये चीज है। अगला सवाल 87, 87 जल्दी से। Which of the following is not a pleiotropic gene? Which of the following is not a pleiotropic gene? जल्दी से। Which of the following is not a pleiotropic gene? बस मैं एक डायरेक्ट एग्जांपल बता रहा हूं, कौन नहीं है इसमें? ये ब्लड ग्रुप वाला, ये प्लियोट्रॉपिक में नहीं आता है ये चीज। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 88, ये तो तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेगा, होमोलोगस एनालोगस, होमोलोगस एनालोगस साथ नहीं छोड़ेगा, इनकरेक्ट मैचिंग। और जो मैंने एग्जांपल्स यहां पर रखे हैं वही एग्जांपल आते हैं एग्जाम में। आई ऑफ ऑक्टोपस भी ले लिया, प्रॉन और ह्यूमन का ले लिया, स्वीट पोटैटो पोटैटो ले लिया, फ्लिपर्स ऑफ पेंगुइन और डॉल्फिन ले लिया, थॉर्न्स ऑफ बोगनविलिया और कुकुरबीटा ले लिया। तो लगाओ ना जल्दी से, क्या जाएगा आंसर? क्या ये इनकरेक्ट है? बताओ क्या ये इनकरेक्ट है? तो ये चीज ध्यान रखना, ये आएगा एनालोगस में, ये आएगा होमोलोगस में, ठीक है। कैसे पहचानते हो? ये देखो नॉन कॉर्डेटा का है, ये किसका है? कॉर्डेटा का है। नॉन कॉर्डेटा और कॉर्डेटा अरे अलग अलग है, तो अलग अलग तो होमो कैसे, अलग अलग तो एनालोगस आएगा, ठीक है। तो ये सिंपल सी चीज है। नेक्स्ट अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 89, auto ecology does not deals with the study at which of the following level? बताओ जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। Auto ecology does not deals with the study at which of the following level? Auto ecology एक और चीज होती है सिन इकोलॉजी, NCERT में नहीं है, पुरानी NCERT में हुआ करती थी ये चीज। एक ऑटो इकोलॉजी हुआ करता था, एक सिन इकोलॉजी हुआ करता था। तो ऑटो इकोलॉजी की बात करते हैं तो कम्युनिटी लेवल पे, मानो कि plant community, animal community, simple सी चीज देखो मैं बताना चाह रहा हूं जो तुम्हें, इसका मतलब तुम कुछ इस तरह समझो, auto ecology does not deals with बोला गया था, जैसे बोला गया कि सिंपल सा मैं टर्म बता रहा हूं बस और कुछ नहीं।
जैसे ओजोन डिप्लेशन का ह्यूमन पे क्या असर है या ह्यूमन के पॉपुलेशन पे क्या असर है, तो इसमें बात करते हैं हम जनरली किसकी, ऑटो इकोलॉजी की। नेक्स्ट, ओजोन डिप्लेशन का पूरी दुनिया पे क्या असर है, पूरी की पूरी दुनिया, पूरी की पूरी कम्युनिटी पे क्या असर है, तो इसको क्या बोलते हैं, सीन इकोलॉजी बोलते हैं। बस दोनों में डिफरेंस तुम इतना ध्यान रखना, यहां पर बोला गया था not deals with. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 90, टोटल 100 क्वेश्चंस हैं। Which type of succession takes place in abandoned farm lands? जो फार्म लैंड्स को हमने छोड़ दिया, कई सालों से उस पर खेती नहीं चली फार्म लैंड्स पे, which type of succession, ये मैं NCERT में तुम्हें पढ़ाऊंगा, NCERT हम लोग पढ़ेंगे इसके लिए। NCERT में जितने एग्जाम्पल्स हैं वो मैं एक बार रिपीट करूंगा यहां पे। NCERT में जितने एग्जाम्पल्स हैं वो हम लोग रिपीट करेंगे अभी इस क्वेश्चन के लिए। इस क्वेश्चन के लिए NCERT का निकाल रहा हूं मैं एग्जाम्पल। जल्दी से बताओ तुम, वैसे आंसर बताओ, आंसर बताओ जल्दी से। हम्म, क्या हो जाएगा? Which type of succession takes place in abandoned farmlands? Abandoned farmlands में किस तरह का, क्या आंसर सेकेंडरी सक्सेशन आ रहा है? बस इतना सा हिंट दे दूं, अगर कहीं पे पहले से बिल्कुल बंजर है, वहां पे पहले से कुछ भी नहीं था, मानो पहाड़ वगैरह है, चट्टान वगैरह है, वहां पर पहली पहली बार अगर कुछ हो रहा है तो वो प्राइमरी सक्सेशन है, ठीक है। पहले से ही कुछ खेतें वगैरह उगी हुई थी, वहां पे चावल कुछ था, प्लांट वगैरह पहले से ही था, स्पोर वगैरह, सीड वगैरह था, तो उसमें क्या चला जाएगा, सेकेंडरी चला जाएगा। कुछ एग्जांपल्स अब तुमसे पूछ रहा हूं, बोलना प्राइमरी में आएगा या सेकेंडरी में आएगा, ठीक है। अबंडेंट फार्म लैंड्स, एक तो ये है भाई अबंडेंट फार्म लैंड, जिस लैंड को छोड़ दिया गया, चलो ये आ जाए, तुमको बोलना है प्राइमरी या सेकेंडरी, ठीक है। तो अबंडेंट फार्म लैंड्स किसमें आ जाएगा, सेकेंडरी में। नेक्स्ट बताओ तुम, इसमें नेक्स्ट बताओगे तुम न्यूली कूल्ड लावा, ये भी आता है क्वेश्चन, न्यूली कूल्ड लावा बताओ, न्यूली कूल्ड लावा, लावा बिल्कुल नया नया ही हुआ है वहां पे, न्यूली कूल्ड लावा, लावा ठंडा हुआ है उस समय वॉल्केनिक इरप्शन से, प्राइमरी होगा क्योंकि वहां पर पहले कुछ भी नहीं था। न्यूली क्रिएटेड पॉन्ड, नए नए तालाब को बनाया गया है, वहां पे कुछ भी नहीं था, रिजर्वायर पानी वगैरह का कुछ भी नहीं था वहां पे, प्राइमरी। बेयर रॉक तो प्राइमरी, ये आएंगे प्राइमरी वाले, सेकेंडरी वाले मैं रिपीट कर दूं, अबंडेंट फार्मलैंड्स, बर्न्ड और कट फॉरेस्ट, मानो जंगल को काट लिया गया तो वहां तो सीड तो रहेंगे ना। तो मैं सिंपल सा बताऊं, नया सरफेस है प्राइमरी सक्सेशन, सरफेस पुराना हो चुका है, रीडेवलपमेंट हो रहा है, कह देना सेकेंडरी सक्सेशन की बात चल रही है। प्राइमरी सेकेंडरी को पहचानने का तरीका जो है बस वही है। Highly reduced female gametophyte produced in, जल्दी से बताओ, जल्दी से जल्दी से, हाईली रिड्यूस्ड फीमेल गैमेटोफाइट बताऊंगा कैसे करते हैं सब क्वेश्चन।
Highly reduced female gametophyte, एक बार हो जाए एग्जांपल, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। ब्रायोफाइट का मेन प्लांट बॉडी कौन है? गैमेटोफाइट। टेरिडोफाइट का कौन है? स्पोरोफाइट। इसका कौन है? स्पोरोफाइट। इसका कौन है? स्पोरोफाइट। जो भी मैंने यहाँ लिखा है वो मेन प्लांट बॉडी लिखा है, प्रीडोमिनेंटली वाला पार्ट लिखा है। बताओ अगर ब्रायोफाइट का मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट था तो क्या इसका स्पोरोफाइट बहुत ही ज्यादा रिड्यूस्ड रहा होगा? यहां पर मैं लिख रहा हूं रिड्यूस्ड वाला पार्ट, तो इसका स्पोरोफाइट वाला पार्ट रिड्यूस रहा होगा। अगर इसमें स्पोरोफाइट है यहां पे डोमिनेंट, तो यहां पे गैमेटोफाइट इसका रिड्यूस रहा होगा, सब में गैमेटोफाइट रिड्यूस रहा होगा। आगे नहीं बनाना चाहते गैमेटोफाइट, क्या बोल सकता हूं मैं? गैमेटोफाइट धीरे धीरे रिड्यूस होता चला जा रहा है। मैक्सिमम रिडक्शन किसमें गैमेटोफाइट का? एंजियोस्पर्म में। एंजियोस्पर्म का एग्जाम्पल खोजना है कौन है, बस आंसर क्या जाएगा? सोलेनम, क्योंकि ये आता है सोलेनेसी में और सोलेनेसी आता है एंजियोस्पर्म में। क्लियर है? ये क्वेश्चन बहुत आया है एग्जाम में। एग्जाम में जब आया था 2014 में, उसका आंसर गया था लीलियम। आंसर क्या गया था? लीलियम, लिली लिली लिली। तो क्यों? क्योंकि वो भी एंजियोस्पर्म है। तो बस इतना समझना, हाईली रिड्यूस्ड फीमेल गैमेटोफाइट की बात करेंगे तो एंजियोस्पर्म की बात करेंगे। करेक्ट ऑप्शन बताना है तुम्हें यहां पे रिगार्डिंग फॉलोइंग एनिमल्स। बताओ भाई करेक्ट ऑप्शन तुम्हें कौन सा लग रहा है? करेक्ट ऑप्शन तुम्हें कौन सा लग रहा है? क्या थर्ड वाला आ रहा है करेक्ट? टीनिया, टेपवर्म, अस्कैरिस, राउंडवर्म दोनों के दोनों एंडोपैरासाइट हैं। लीच, जोक जो बाहर से चिपक जाता है, लाउस जो बाल वगैरह में होते हैं, ये एक्टोपैरासाइट्स हैं। क्लियर है ना ये चीज? क्लियर है? तो बस ये करेक्ट स्टेटमेंट तुमसे पूछा गया था, तो ये वाला चीज करेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि चारों के चारों इंडोपैरासाइट में नहीं आएंगे ना, और चारों के चारों फ्री लिविंग भी नहीं है क्योंकि पैरासाइट भी है, तुमको दिख रहा है। समझ गया? Leech and louse don't have locomotory structure होता तो है लीच के पास, तभी तो चलते हैं ना लीच आगे। अगला सवाल, क्वेश्चन अच्छा है, ध्यान दो। क्वेश्चन अच्छा है, ध्यान दो। Which one of the following statement is या are correct for 80S ribosome? 80S ribosome, 80S ribosome, क्या लग रहा है तुम्हें 80S ribosome के बारे में? 80S ribosome, जल्दी से, फास्ट फास्ट फास्ट। <coughs> सॉरी, क्या आ रहा है सबका आंसर? 2। देखो 80S ribosome के बारे में तो प्रेजेंट इन प्रोकैरियोट और यूकैरियोट, नहीं नहीं नहीं, प्रोकैरियोट में 70 होता है, यूकैरियोट में 80 होता है। Not surrounded by any membrane, हाँ ये बात सही है क्योंकि राइबोसोम में कोई मेम्ब्रेन नहीं होता है। ये तो आएगा ही आएगा, किसमें मेम्ब्रेन नहीं है? राइबोसोम में मेम्ब्रेन नहीं है। और किसमें किसमें नहीं है? रात भर चैन नहीं। Ribosome, basal body, centriole, nucleolus और inclusion body. Ribosome, basal body, centriole, nucleolus और इंक्लूजन बॉडी। इंक्लूजन बॉडी में कौन आएगा? साइनोफेशिन ग्रैन्यूल्स, Cyanophycean granules, phosphate granules और ग्लाइकोजन ग्रैन्यूल्स, ये आते हैं इंक्लूजन बॉडी में। प्लांट अपने फूड को किस फॉर्म में स्टोर करता है? स्टार्च के फॉर्म में। हम अपने फूड को किस फॉर्म में स्टोर करते हैं? मसल्स और लीवर वगैरह में, ग्लाइकोजन के फॉर्म में। तो बैक्टीरिया भी तो करेगा। बैक्टीरिया किस फॉर्म में करता है? इंक्लूजन बॉडी के फॉर्म में। इंक्लूजन बॉडी के तीन एग्जाम्पल, कौन कौन से एग्जाम्पल हुए? CPG, cyanophycean granules, phosphate granules और ग्लाइकोजन ग्रैन्यूल्स। ये तीन एग्जाम्पल यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं। और मीसोसोम का काम रेस्पिरेशन, और क्रोमेटोफोर में फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं जो फोटोसिंथेसिस में रोल प्ले करता है। अगला सवाल, तो ये तो तुम्हें पता चल गया भाई कि not surrounded by any membrane, ये स्टेटमेंट सही है, बी वाला सही है, ये दोनों तो होगा नहीं, आगे बढ़ो। अच्छा ये भी नहीं होगा, आंसर टू है। एक बार ये भी पढ़ लो ना, जैसे लगा रहता है ना सेवेंटी एस, ठीक है, तो एस का मतलब सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट या स्वेडबर्ग यूनिट भी होता है। NCERT लिखती है कि S is indirectly a measurement of size and density, और बाकी 50 प्लस 30 का बना हुआ है, और 80 किसका बना है, 60 एस प्लस 40 एस का बना हुआ है। और इसमें छोटा सा चीज याद रखना कि राइबोसोम में क्या मौजूद होता है, तो राइबोसोम में आरएनए प्लस प्रोटीन मौजूद होता है। 1953 में जॉर्ज प्लाडे ने दिया था, और इसको पैलाडे पार्टिकल्स भी बोलते हैं। काफी है। और दोनों को जोड़ने का काम कौन करता है, sixty S plus forty S को ये करता है मैग्नीशियम यूनिट करता है। कौन करता है, मैग्नीशियम जोड़ने का काम करेगा। मानो दो लड्डू है, एक बड़ा लड्डू एक छोटा लड्डू, ये इस तरह, तो यहाँ पे कौन रहेगा, मैग्नीशियम आयंस रहेगा। खत्म। अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 94, क्वेश्चन नंबर 94, अच्छा सवाल है, जल्दी से करो। क्वेश्चन नंबर 94, क्वेश्चन नंबर 94 सवाल है सामने, क्वेश्चन है 94, find the correct statement with respect to the cells of the leaf. सुने होगे ना तुम नाम, लीफ में bundle sheath cell, mesophyll cell, बस क्वेश्चन वही है। आंसर आ रहा है, पहला स्टेटमेंट सही है, second carboxylation reaction occurs in this cells, और cell wall is permeable for gaseous exchange, नहीं इंपरमेबल होगा, और प्रोजेज रोबिस्को, तो आंसर तीन दो दो सही है भाई, हाँ आंसर जाएगा फोर, दो सही है, वन एंड थ्री। अगला सवाल, सॉरी अगला सवाल, which of the following regulate the secretion of epithelial mucosa. जल्दी से सवाल, बस तीन चार सवाल, पांच सवाल और हैं। Which of the following regulates the secretion of epithelial mucosa, epithelial mucosa ये NCERT में नहीं है, लग सकता है कि अलग है, मैंने बोला था तुमसे, पांच क्वेश्चन मैंने लाया, मैं लाया हूं कि जो NCERT से बाहर का क्वेश्चन है, जिसमें तुम्हें लगे कि हाँ ऐसा हो सकता है एग्जाम में भी, घबराने की बात नहीं है। जब ऐसे क्वेश्चन आए नहीं पता है छोड़ कर आना है कि नहीं भाई मैंने नाम नहीं सुना आज तक मीजनर्स प्लेक्सस का, मैंने ऑर्बैक प्लेक्सस का नाम नहीं सुना, छोड़ कर आना है क्वेश्चन। अगला सवाल, function of thyroxine hormone, very very important, very very important.
चार सवाल और हैं, ये क्वेश्चन करो जल्दी से। Function of thyroxine hormone, thyroxine hormone का काम क्या क्या है? थायरोक्सिन हार्मोन का क्या क्या काम है, जल्दी से बताओ। थायरोक्सिन हार्मोन का काम क्या क्या है? अच्छा सवाल है, जल्दी से करो। अच्छा सवाल है, जल्दी से करो। आ रहा है सबका? देखो यह स्टेटमेंट सही है, यह स्टेटमेंट गलत है, यह स्टेटमेंट सही है, आरबीसी सही है, एसीडी। एक बार NCERT में जरूर देखोगे, ठीक है, NCERT में फंक्शन जरूर देखना थायरोक्सिन का। अगला सवाल, सॉरी क्या हो रहा है ये, हाँ, एक डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, इस क्या है वो हेट्रोजाइगस का केस है फॉर टू, ठीक है, लोकस कितने हैं टोटल? दो। बोला गया how many types of gametes, how many types of gametes, दो लोकस तो कितने हो जाएंगे गैमेट्स? चार हो जाएंगे, जितने लोकस उतने गैमेट्स, खत्म। अगला सवाल, select the incorrect statement from the following regarding insulin. ये तो गलत नहीं होना चाहिए, बायोटेक का फिर से क्वेश्चन है ये, हाँ मालूम है ना, सी पेप्टाइड जो होता है वो मैच्योर इंसुलिन में प्रेजेंट होता है, और इंसुलिन किसको लिया जाता है? डायबिटिक पेशेंट लेते हैं। सी और डी करेक्ट है यहाँ पे, रिकॉम्बिनेशन टेक्नोलॉजी से तो बनी है ये, do not कैसे, समझ गए, रिस्पॉन्स करता है ये चीज, आंसर सी एंड डी आ रहा होगा। अगला सवाल, which disease is caused by Aschelminthes? Aschelminthes से कौन सा डिजीज कॉज हो रहा है? एस्केलमेंथिस से कौन सा डिजीज कॉज हो रहा है, जल्दी से बताओ। एस्केलमेंथिस राउंडवर्म कहते हैं इसे, एस्केलमेंथिस का नाम फाइलेरियासिस, जल्दी से नाम बताओ। फाइलेरियासिस कौन सी बीमारी, फाइलेरियासिस कौन से, अ, इससे हुई है, नाम याद होगा ना तुम्हें, वुचेरेरिया, वुचेरेरिया। और NCERT क्लास ट्वेल्थ में chapter number eight human health and disease में लिखती है वुचेरेरिया मेलाई और वुचेरेरिया बैनक्रॉफ्टी, जिससे क्या होता है फाइलेरियासिस, इसको क्या बोलते हैं एलिफेंटियासिस। कहां अफेक्ट होगा? Lower limbs which contains lymphatic vessels, और जेनिटल एरिया भी अफेक्ट हो जाते हैं इसमें। सेट्स याद रखना इसके बारे में, इतनी सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आज का आखिरी सवाल हम लोग देखने जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड देखने वाले हैं। क्या आज पांच हजार लाइक मिल सकता है? क्या फाइव थाउजेंड लाइक्स लेकर जा सकते हैं हम लोग? बताओ भाई, जल्दी से बताओ। पांच हजार लाइक लेकर जा सकते हैं? अड़तीस सौ बच्चे मौजूद हैं, जो बच्चे अभी आए हैं, हाँ जल्दी से पांच हजार लाइक्स का टारगेट है, है ना। वीडियो के खत्म होने होने तक पांच हजार का लाइक है का टारगेट। आज का आखिरी सवाल तुम्हारे सामने आ रहा है। देखो तुम किसी भी हालात में हो, तुमने तैयारी की है या तुमने तैयारी नहीं की है, घबराने से कुछ भी नहीं होगा। जितना ज्यादा एंजाइटी को बढ़ाओगे कुछ भी नहीं होगा। तुम अपने आप पे भरोसा रखो। हमने कई बार प्रैक्टिस किया है क्वेश्चन, कई बार हमने NCERT पढ़ा है। हाँ, कुछ चैप्टर्स हो सकते हैं जो अभी भी लग रहा हो कि जैसे मानो कि ठीक है प्लांट फिजियोलॉजी नहीं हो पा रहा है हमसे, हमसे जेनेटिक्स नहीं हो पा रहा है, हमसे ह्यूमन फिजियो नहीं हो पा रहा है, हमसे डाइवर्सिटी नहीं हो पा रहा है। कोई ना कोई पोर्शन सबका वीक होता है, समझ गए? और तुम्हारा सिलेक्शन होगा, पक्का होगा, समझ गए? अपने तरफ से तुमने पूरा एफर्ट लगाया है, ठीक है। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 5000 लाइक का टारगेट है और तुम कर चुके हो 500 लाइक बस एक मिनट के अंदर 500 लाइक आ चुके हैं। 5000 लाइक्स तो तुम ऐसे ही पूरा कर दोगे। आज का आखिरी सवाल तुम्हारे स्क्रीन के सामने ये रहा। Which of the following are considered to be the main reasons of the biodiversity losses? Biodiversity loss का सबसे मेन रीजन कौन सा है? जल्दी से लगाओ। बायोडायवर्सिटी लॉस का सबसे मेन रीजन कौन सा है? आज हमारा सेशन है रात 9 बजे यूट्यूब पे Beats For Biology पे, रात में 9 बजे बस 30 मिनट्स का सेशन लूँगा, 25 टू 30 मिनट्स, 20 टू 30 मिनट्स का भी हो सकता है। हाँ, 100। आज का आखिरी सवाल। हाँ भाई, मेन रीजंस बोला गया है बायोडायवर्सिटी के लॉस के लिए। बायोडायवर्सिटी के लॉस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रीजन क्या है? बायोडायवर्सिटी के लॉस के लिए NCERT बोलती है एविल क्वार्टलेट्स सबसे इंपॉर्टेंट। चार वो रीजन हैं, कौन कौन से? Habitat loss and fragmentation, over exploitation, alien species invasion और को एक्सटिंक्शन। तू नहीं तो मैं भी नहीं, उसको बोलते हैं को एक्सटिंक्शन बोलते हैं। अब देखो यहां पर बोला गया है ना तुमसे कि बताना क्या है तुम्हें, मेन रीजन यहां पे बताना है। तो मेन रीजन कौन है यहाँ पे? देखो पॉल्यूशन आएगा क्या? नहीं आएगा। पॉलिटिकल एडवांटेजेस आएगा क्या? नहीं आएगा। अरे साफ पता चल रहा है 2 आएगा सर, 5 आएगा सर, आंसर 3 आएगा। 100 का आंसर क्या जाएगा? 3। 100 क्वेश्चंस कर लिए हमने, तुम्हारे कितने करेक्ट गए जल्दी से बताओ। लाइक्स करते चले जाओ और मुझे बताते चले जाओ, लाइक्स बढ़ते रहने चाहिए। तुम्हारा इमोजी आ रहा है प्यारा प्यारा सा, प्यारा प्यारा सा। चलो जल्दी से बता दो, आखिरी में 2-3 मिनट में कुछ बातें बोलूंगा फिर हम लोग चलते हैं। 100 में कितने आ रहे हैं टोटल? 100 में 90, 80, 70, कितना आ रहा है 100 में? जल्दी से बताओ 100 में कितना आ रहा है, कितना स्कोर कर रहे हो तुम 100 में? जल्दी से बताओ 100 में कितना स्कोर कर रहे हो? हाँ जल्दी जल्दी जल्दी। 98, 97, 88, 76, सही है सही है सही है सही है, बहुत बढ़िया। चलो तुम्हारे जो भी आ रहा है ना, मैंने बोला था ना class के स्टार्टिंग में ही, जितना भी ये मार्क्स आ रहा है तुम इसको जितने अपने फ्रेंड के पास शेयर करो। कल तक मौका है तुम्हारे पास ये सब क्वेश्चन को रिकैप करने का। और आज कुछ ज्यादा मत पढ़ो, टाइम भी हो चला है, कितना, लगभग 2 बजने वाला है। अब आराम से तुम खाना वगैरह खाओ और खाना खाते वक्त ही NCERT के कुछ पन्ने पलट लो। मैंने जैसा कि तुम्हें बोला अमोनोटेलिक, यूरियोटेलिक, यूरिकोटेलिक और प्लस थायरोक्सिन वाला देख लेना। और इसके अलावा जितना भी तुम्हें कहीं कहीं लगता है ना प्रॉब्लम, ओके, आज मैं रात में थोड़ा थोड़ा मैं तुम्हें हिंट दूंगा, समझ गए? जैसे the living world, तो the living world में जो डब्बा है NCERT का, ठीक है, द लिविंग वर्ल्ड में NCERT का डब्बा। थोड़ा थोड़ा मैं हिंट दूँगा रात में, रात में 9 बजे हर एक टॉपिक में कुछ ये टॉपिक, जैसे ह्यूमन रिप्रोडक्शन है तो उसमें ऑक्सीटोसिन वाला पॉइंट, प्रोलैक्टिन वाला पॉइंट, फिर रिप्रोडक्टिव हेल्थ है तो उसमें इनफर्टिलिटी वाला पॉइंट आता है ना क्वेश्चन वहाँ से, फिर सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस कौन कौन है, तो ये सब चीजें आती हैं। ओके, तो हर एक चैप्टर का कुछ ना कुछ पॉइंट मैं बता दूँगा। और बाकी जो रात का सेशन है वो 9 बजे है, 9 बजे से 9:30 बजे तक। डूज एंड डोंट्स मैं बताऊँगा। देखो कुछ कुछ चीजें मैं अभी बता दूँ। एडमिट कार्ड रेडी कर लो, एडमिट कार्ड का काम रेडी कर लो, जो भी फोटोज हैं पोस्ट कार्ड वाले या पासपोर्ट वाले, उनका काम तुम रेडी कर लो। और जो भी तुम्हारे पास आधार कार्ड है, आधार कार्ड अगर है तो ठीक है, अगर नहीं है तो तुम्हारे पास और कोई भी आइडेंटिफिकेशन के लिए होगा, जैसे तुम्हारे पास ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह अगर है तो वो भी ठीक है, क्योंकि ड्राइविंग लाइसेंस मुझे नहीं लगता बना होगा, है ना, क्योंकि 18 के बाद ही बनता है। कुछ भी वोटर आईडी कार्ड वगैरह कुछ भी होगा तुम्हारे पास तो वो चीज तुम लेकर जाओगे, समझ गए। तुम चाहे एग्जाम 2000, तुम होता है ना कि कई साल, 2 साल से दे रहे हैं सर, 3 साल से दे रहे हैं, 4 साल से दे रहे हैं, 5 साल से दे रहे हैं, तो तुम ये समझो ना, मैं उन बच्चों को लिए, के लिए बोल रहा हूँ जो लोग 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं। तुम एग्जाम में जब ये बैठना ना तो ये सोचना ये बात कि जितने भी बच्चे मेरे साथ बैठे हुए हैं ना, उसमें सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस तो मैं ही हूं, समझ गया। तो इससे जो तुम्हारा कॉन्फिडेंस होगा ना वो नेक्स्ट लेवल पे होगा कॉन्फिडेंस। तुमने 3 से 4 साल गवाए नहीं है, 3 से 4 साल अपने आप को मजबूत बनाने में तुमने लगाया है। क्योंकि मुझे मालूम है मेडिकल में कई सारे ऐसे बच्चे होते हैं 2 साल पुराने, 3 साल पुराने, 4 साल पुराने, हम समझ गए। जो भी तू, तूने, तू, तुमने पूरा साल भर किया ना, उसको सोचने का वक्त नहीं है अब। अब जो भी करना है वो कर, कल, कल कर डालना है, कल तुम्हारा ही दिन है, समझ गए। और जो होगा अच्छा होगा, बस अपने आप पे भरोसा रखना कि जो भी आगे होता आया है ना सब अच्छा होता आया है और आगे भी अच्छा होता जाएगा। ओके, समझ गए। ये सब सारी चीजें तुम एक बार देख लेना। ओके, क्वेश्चन नंबर क्या बोल रहे हो, 98 रीचेक। क्या दिक्कत है 98 में? आओ देखते हैं 98 में क्या दिक्कत है। Select the incorrect statement, select the incorrect statement. सही तो है भाई। ओ हो हो हो, सुनो सुनो जरा, ओरली, जैसे इसमें ओरली, ओरली नहीं देते हैं ना, इंसुलिन का इंजेक्शन ऐसे लिया जाता है ना, ऐसे लिया जाता है ना, दोनों इनकरेक्ट स्टेटमेंट है ना। सी पेप्टाइड वहाँ पे नहीं प्रेजेंट होता मैच्योर इंसुलिन में, ये दोनों चीजें गलत हैं, समझ गए। ये दोनों चीजें गलत हैं, ये दोनों से मैं अपोजिट वो बोल दिया था, समझ गए। यहाँ पे इनकरेक्ट बोला गया है, <coughs> समझ गए, वो बोला था बाई चांस वो गलत हो गया था, ठीक है। तो 98 का क्या जाएगा आंसर तुम्हारा, डी जाएगा। एक बार देख लेना सारी चीजें NCERT में, जो भी चीजें इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो को जितना से ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करो। और अगर आप Beats For Biology पे पहली बार आए हो तो इसको subscribe कर लो। और कल जैसे ही तुम एग्जाम देकर आओगे, एक मैं तुम्हें काम दे देता हूँ, ठीक है, एक मैं तुम्हें काम दे देता हूँ। ये जो Beats For Biology चैनल है ना, Beats For Biology, Telegram channel. तुम्हें बस एक काम करना है मेरे लिए, ठीक है। मैंने वैसे हजारों बच्चों को बोला है, लेकिन देखना है सबसे फास्ट मुझे कौन क्वेश्चन पेपर देता है, समझ गए। क्वेश्चन पेपर मैं इसलिए नहीं मांग रहा हूं कि तुम्हारा कैसा परफॉर्मेंस गया, वो तो मैं बात करूंगा ही तुमसे। सबसे काम की चीज, जो बच्चा सबसे पहले भेजेगा, ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, ठीक है, व्हाट्सएप नंबर है ये six two zero nine four double one two eight zero, तो मेरे तरफ से कुछ गिफ्ट मिलेगा, ठीक है। जो बच्चा सबसे पहले पेपर देकर भेजेगा मुझे six two zero nine four double one two eight zero, WhatsApp तुम कर सकते हो, तुम इसे टेलीग्राम पे सेंड कर सकते हो। ये मेरी रिक्वेस्ट ही मान लो तुम, ये मेरी रिक्वेस्ट मान लो, क्योंकि जितना जल्दी पेपर आएगा उतना जल्दी तुम्हें सॉल्यूशन मिलेगा, समझ गए। इतना तो तुम कर सकते हो मेरे लिए, इतना कर सकते हो ना मेरे लिए, समझ गए। हाँ, इसकी पीडीएफ तुम्हें मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पे, ये जो आज मैंने करवाया है हंड्रेड क्वेश्चन, इसकी पीडीएफ मैं दे दूंगा, ओके, टेलीग्राम चैनल पे, समझ गए। Telegram channel Beats For Biology, okay. पांच हजार लाइक्स भी तुमने कर दिए और मजा आ गया, इक्यावन सौ लाइक, फिफ्टी वन हंड्रेड लाइक्स, ठीक है, ओके। तो मैं इंतजार करूंगा। वैसे मैंने हजारों बच्चों को बोला है, देखते हैं सबसे पहले किसका आता है, और जिसका सबसे पहले आएगा मैं उसके एड्रेस पे गिफ्ट भेजूंगा, पक्का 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 से, ठीक है। चलो इसका पीडीएफ मिल जाएगा, और ड्रेस कोड वगैरह के बारे में आखिरी में बात करेंगे। और जो भी बच्चा अगर वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में NEET का प्रिपरेशन करना है तो तुम मेरे साथ बायोलॉजी पढ़ सकते हो। वैसे ये आगे की बात है, मैं उनके लिए बोल रहा हूं जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में अपीयर हो, हो रहे हैं, ठीक है, जो अभी ट्वेल्थ क्लास में है या जो भी है, जिन्हें लगता है कि हाँ ट्वेंटी ट्वेंटी वन में मुझे अपीयर होना है, तो तुम Unacademy Plus पे अगर तुम Subscription ले रहे हो तो तुम्हें कोड क्या अप्लाई करना है, कोड तुम्हें KUMARLIVE अप्लाई करना है। तुम जितना से ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, ओके। और फिर हम लोग मिलते हैं। हंड्रेड क्वेश्चन तक हो गया पूरा का पूरा, ये आखिरी तक हो गया, और मैं इसकी पीडीएफ जो है ना वो तुम्हें प्रोवाइड कर देता हूं, ये पीडीएफ मैं तुम्हें प्रोवाइड कर दूंगा, ओके। चलो बच्चों, बहुत मजा आया, बाय बाय, थैंक यू।